Motivational Anant, Varun, Akash, Hemlata, Amandeep, Suhil, Shubham, Manthan, all the people out there, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके फेवरेट प्रचंड सेशन में। सो, एक ऐसा सेशन जो कि आप जानते हैं कि आपको ना सिर्फ क्वालिटी देता है बल्कि बहुत एग्जाम ओरिएंटेड जो Current Affairs है वो आपको यहाँ देखने का मौका मिलता है। एंड I always feel कि Current Affairs एक ऐसी चीज है जिसके ऊपर अगर अच्छे से मेहनत की जाए, इंटेलिजेंट हार्डवर्क किया जाए तो रिजल्ट जरूर मिलता है, इसमें तो कोई शक नहीं है। And everyone you know this particular thing कि यहाँ पर हम लोग वो इंटेलिजेंट हार्डवर्क की ही बात करते हैं हमेशा। We just don't talk about the hard work, we talk about the intelligent hard work all the time, और ये बात आप जानते हैं। सो, बहुत सारे लोग कह रहे थे सर फरवरी का Current Affairs कब आएगा, बट आपको तो पता ही है कि मैराथन चल रही थी, अभी भी हमारी मैराथन तो चलती ही रहेंगी, but this particular Current Affair is absolutely very very important. तो ये पहले तो आप याद रखिएगा, दिस इज नॉट समथिंग जो कि कम इंपॉर्टेंट, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आप सब जानते ही हैं। Now the point is that यहां पर हम लोग क्या चीज फोकस करने वाले हैं, फेब की कौन सी बुक्स इंपॉर्टेंट है, military equipment, military exercises, person in news, all the things we all need to be looking at. ये सारी की सारी जो चीजें हैं हमने यहाँ बेहतरीन तरीके से करनी है। And I can assure you one thing that you all are not going to be disappointed at all. So Feb 2022 का Current Affairs पूरा मैं आपको अच्छे से एनालाइज करवा दूंगा यहाँ पे इस सेशन में। I hope सबने डिनर कर लिया हो, सब लोग फ्री होके आए हो इस सेशन में। सेशन को शेयर जरूर कर दो and do subscribe to our channel right now. हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब जरूर कर लें। और पहले मैं एक चीज आपको बता देता हूं, कल इसी चैनल पे जो यूट्यूब का आप चैनल देख रहे हैं इस पे एक बहुत शानदार हिस्ट्री का सेशन लाऊंगा मैं 2 बजे भी। आईडीएल आपको पता होगा, तो 2 बजे आईडीएल आएगा और 6 PM I have got a marathon of current affairs. तो अब तो I think exam के लिए आप फुल फ्लेजेड तैयार हुई और आपकी बेस्ट जो तैयारी है उसके लिए हम लोग हमेशा आपके साथ हैं। चलिए बिल्कुल बिल्कुल करवा देंगे सौम्य, चिंता ना करें। अ, गोविंद, मिड ऑफ मार्च का ऐसे है कि कल जो है ना सेशन, उसमें मिड ऑफ मार्च तक का भी करवा दूंगा। और बोलो क्लियर? वैसे तो देखो फेब का अगर आपने कर लिया you are good to go, but still if you want आप कर लेना। तो चलिए काउंटडाउन स्टार्ट करते हैं। Let's start with the countdown, जैसे कि हमेशा हम लोग करते ही हैं काउंटडाउन। तब तक सेशन को मैक्सिमम शेयर जरूर कर दो and if you have not like do like the session. Of course बेटे जय माता दी, नवरात्रों का स्टार्ट हुआ है आज, तो ये तो बहुत ही शुभ अवसर है आप सबके लिए इतने बेहतरीन Current Affairs करने का भी, ठीक है। सो गुड़ी पड़वा की भी शुभकामनाएं आप सबको, नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मैं एक ही चीज बोलूंगा एवरीवन Don't be demotivated, stay positive always. Positive रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऑलवेज स्टे पॉजिटिव। जो भी लोग थोड़ा भी नेगेटिव सोचते हैं, पॉजिटिव सोचने की कोशिश करें। ये मेरा एक छोटा सा मैसेज है आप सबके लिए, साथियों सबके लिए एक छोटा सा मैसेज है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का जो Current Affairs है उसका आगाज किया जाएगा लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे के साथ। आपको शायद पता होगा that he took over as a vice chief of army staff. So 3 star officer, of course lieutenant general है तो 3 स्टार ऑफिसर रहेंगे। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं he is the new vice chief of Indian army. Fine. So army chief कौन है ये तो आप कमेंट करके बता ही दोगे। He is the vice chief. So you never know when this question can be asked, because of course person in news में बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन मुझे लगे, that's the reason why I am putting it up. तो आप देखेंगे इस तरह की बहुत इंटरेस्टिंग चीजें जो है वो ना सिर्फ आपको मैं ऐसे ही करवाऊंगा बल्कि बहुत बेहतरीन तरीके से हम करेंगे। और सबसे अच्छी बात पता है इस सेशन की क्या है, इस सेशन को मैं बहुत ज़्यादा हैवी नहीं बनाता हूँ। मतलब कोई भी चीज़ है उसमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन मैं तभी दूंगा जब आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से चाहिए। अगर नहीं चाहिए तो हम लोग उसको नहीं करेंगे, काम ही खत्म। हमने उतनी ही एक्सप्लेनेशन बेटे करनी है जितनी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। I hope you help, I hope it helps. चलो बिल्कुल नरवणे साहब इज द आर्मी चीफ, बिल्कुल नेक्स्ट आर्मी चीफ यही होंगे, तभी मैंने आपको ये बता दिया है। नेक्स्ट वन, आपको पता होगा tri services Andaman Nicobar command ने इंडक्ट किया है एक एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर एम के थ्री। ये एम के थ्री जिसको बनाया किसने है, एच ए एल ने बनाया है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। मेरा ये बताने का सिर्फ ये मकसद है कि आत्मनिर्भर भारत जो हम बात करते हैं, make in India, so this helicopter is make in India, तो इसको इंडक्ट किया गया है, that is why it was all over the news. Fine, induct किया गया है और ये मेक इन इंडिया है, मेड इन इंडिया है, so that is what makes it even more important. So ये थोड़ा सा मतलब आपको जस्ट अंडरस्टैंड करना है इन चीजों को, and I am sure these are not very difficult things for you guys to be understanding. मतलब बहुत बेसिक सी चीजें हैं और आप इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं एवरीवन। चलो अब एक छोटा सा आइडिया है, मैं डिफेंस से जानबूझ के स्टार्ट कर रहा हूं ताकि जोश आपका हाई रहे, बाकी तो हम लोग और भी शानदार न्यूज करेंगे। बहुत बेहतरीन न्यूज है सारी जो हमने करनी है फेब की, आप चिंता ना करें, बस बने रहे मेरे साथ एंड, एंड तक, एंड आई एश्योर यू कि सेशन बहुत धमाकेदार होने वाला है। बिल्कुल जेवियर उसी की, उसी के फॉर्मेट पे है। नेक्स्ट वन, फर्स्ट सॉटी हमने देखी स्कॉर्पियन सबमरीन वागीर की। तो जब वागीर का नाम आता है तो हमें इतना पहले तो पता रखना है कि ये कलावरी क्लास की सबमरीन है। किसकी सबमरीन है? कलवारी क्लास की सबमरीन है। कंडेरी, करांज, वेला, उसके बाद है वागीर, उसके बाद आएगी वागशीर। तो तीन के से नाम की तीन वी से नाम। तो आपको पता है वेला हैज बीन कमीशन, वागीर अभी सॉर्टीज पूरी कर रही है, ट्रायल्स के बाद इसको भी कमीशन कर लेंगे, और वागशीर के तो अभी हमने पूरा स्टार्ट करना है। तो कहने का मतलब क्या है दैट ये सारी की सारी क्या है, these are all Scorpene class submarines. This one.
स्कॉर्पियन सबमरीन है जो कि कलवारी क्लास को बिलोंग करती है। वेरी सिंपल पॉइंट। इसमें इंपॉर्टेंट होता है प्रोजेक्ट 75 की हम लोग कई बार बात करते हैं। प्रोजेक्ट 75 के साथ इसको एसोसिएट किया जाता है। सिंपल पॉइंट। तो बहुत ब्रीफ में हम लोग हर चीज को इसलिए देख रहे हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और हमें इन चीजों को बहुत बढ़िया तरीके से अंडरस्टैंड करना है। चलो समझ आ गया इतना? चलो अब आप एक चीज अंडरस्टैंड करिएगा, आपको शायद पता होगा हम लोग कई बार बात करते हैं आईएनएस विक्रांत की। Everybody knows about INS Vikrant. INS Vikrant क्या है हमारा? Aircraft carrier, you know that. So India ने सक्सेसफुली फ्लाइट टेस्ट किया मरीन वर्जन ऑफ राफेल। किसके लिए? आईएनएस विक्रांत। अब आप ये सोचो अगर आईएनएस विक्रांत पे प्रॉपरली लैंड हो पाता है तो ये कितना इंटरेस्टिंग रहेगा। और आपको एक चीज मैं बता देता हूं कि राफेल मरीन जो है उसको यूएस मेड सुपर हॉर्नेट जो एयरक्राफ्ट है उसके खिलाफ पिट किया जाता है। हमेशा ये बात बोली जाती है कि ये उससे बेहतर है, तो मतलब इंटरनेशनली ये चीज हमेशा बोली जाती है। तो सुपर हॉर्नेट जो है that is made in USA, लेकिन राफेल जो है that is a French plane. तो बस इतना याद रखेगा कि इसको हमने काफी बेहतरीन तरीके से टेस्ट किया है। That's a main idea. So कई बार ये बात आती है कि भाई सुपर हॉर्नेट बेटर है, स्पेशली नेवी की जब हम बात करते हैं नेवल वर्जन में, तो हमें बस ये एक बेसिक आइडिया लेकर चलना है कि ठीक है राफेल की जो कैपेबिलिटीज है they are very much matching the Super Hornet. I hope it helps. चलो क्लियर हो गया इतना, वेरी गुड। अब ध्यान रखिएगा, नेक्स्ट हम लोग कई बार बात करते हैं ईस्टर्न ब्रिज की। Eastern Bridge, what is exercise Eastern Bridge? Anyone? उसका सिक्स एडिशन हुआ, चलिए कौन सा एडिशन हुआ वो तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ईस्टर्न ब्रिज बहुत इंपॉर्टेंट है जो हमें ध्यान में होना चाहिए। एवरीवन चलो, of course lieutenant, of course I agree with you guys. बताइए बेटे, आपको बस इतना समझना है कि राफेल को हमने आईएनएस विक्रांत के ऊपर जब हम बात करते हैं, जैसे लैंडिंग की बात होती है, टेक ऑफ की बात होती है, वो जो सिमुलेशन है वो हमने कर ली है। That's the thing. अच्छा, ईस्टर्न ब्रिज क्या है? It's a exercise. When we talk about this particular exercise तो हम लोग क्या देखते हैं, इंडियन एयरफोर्स और royal air force of Oman. Oman की जो रॉयल एयरफोर्स है उसके बीच में एक एक्सरसाइज को की गई। हमने देखा it was held at Jodhpur, sixth edition हुआ है ये। एनीवेज, अब कई बार बात आती है कि ठीक है ये तो एयरफोर्स की है, but what about Naseem Al Bahr? बताइए नसीम अलबार क्या है? वो नेवल एक्सरसाइज है, तो वो भी हम लोग इन्हीं के साथ करते हैं। तो याद रखिएगा नसीम अलबार एक नेवल एक्सरसाइज है, वहां पे भी ओमान आएगा।
और ईस्टर्न ब्रिज में तो ओमान है ही है। तो ये हमें पता होना चाहिए इंडो ओमान एयर एक्सरसाइज जो है एयरफोर्स इसमें इन्वॉल्व है। This is how we basically look at it. अब अगर नेवल एक्सरसाइज की बात आए या किसी भी एक्सरसाइज की बात आए तो एक हमें बात यहां पर जरूर करनी होगी, and that is of Milan. Milan की हम लोग बात करेंगे, it's a very interesting one, तो उसके ऊपर हम लोग चर्चा करते हैं। अच्छा, जायर अल बार कोई बताएगा मुझे? नसीम अल बार तो मैंने आपको बता दिया, व्हाट अबाउट जायर अल बार बता दो जरा। अच्छा, सेशन को फटाफट से शेयर कर दो अगर नहीं किया है, because session is very important, you know that. चलो एनीवेज वो कमेंट में आ जाएगा आई एम श्योर। आगे बढ़ते हैं तब तक। बेटे आपको पता होगा मल्टीलेटरल एक्सरसाइज मिलान 2022 बहुत शानदार तरीके से कंक्लूड हुई। Fine, Milan 2022, why is it so much important? इसका जो थीम रखा गया था वो कमराडरी, कोहेशन एंड कोलैबोरेशन। याद रखेगा कहां पे हुई है ये एक्सरसाइज, बहुत इंपॉर्टेंट है, that was in Vizag. Fine, बिल्कुल जी, कतार इज राइट, वाइजैग, विशाखापट्टनम। तो विशाखापट्टनम में हमने देखा ये जब स्टार्ट हुई थी 95 में, उस समय सिर्फ इंडोनेशिया, श्रीलंका, श्रीलंका, सिंगापुर, थाईलैंड होते थे, लेकिन अभी आप हैरान रह जाएंगे 40 प्लस जो कंट्रीज हैं उन्होंने इसमें शिरकत की, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट की है। So that's a very very important point. This is something which we need to be looking at precisely. So ये बात याद रखिएगा, 1995 में हमने स्टार्ट की थी तो उस समय तो इतनी बड़ी एक्सरसाइज नहीं होती थी, लेकिन आज की डेट में बहुत बड़ी एक्सरसाइज है। तो आपको ध्यान रखना है इसकी थीम जो कि एग्जाम में आ सकती है, that is camaraderie, cohesion, collaboration, नाम मतलब आपको पता है। और 40 प्लस नेवीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया, so that makes it very very big exercise. Alright, बिल्कुल क्वेश्चन मैं भी बता रहा हूँ, 40 से ज्यादा नेवीज आ गई इस पर, तो, तो ये कोई छोटी बात नहीं है, बहुत ज्यादा बड़ी बात मानी जानी चाहिए। सो, कहने का मतलब तो यही है कि हमें इन सभी पॉइंट्स को पहले तो एक अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करना है और उसके बाद ही पूरी की पूरी जो क्लैरिटी है वो हमें मिल पाएगी। चलो समझ आ गया बेटे। So in one page we are trying to cover that particular current affair, ताकि उसमें कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन इतनी ना आपको मिले जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। मेरी कोशिश यही रहेगी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चीजें ही हम लोग यहां पर करें, that is the main idea. ठीक है जी, चलो आगे हम लोग बढ़ते हैं। Let's move ahead in this particular direction and we take you to army chief, जिन्होंने प्रेसिडेंट कलर्स दिए to units of parachute regiment. Parachute regiment जिसको ज्वाइन करने का जज्बा आई थिंक आप सब में है, आप सब में से बहुत सारे लोग हैं जो पैराशूट रेजिमेंट को ज्वाइन करना चाहते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूंगा पैराशूट रेजिमेंट में भी 11 पैराशूट स्पेशल फोर्स जो है, 21st parachute, 23rd parachute and 29 parachute को प्रेसिडेंट्स कलर दिया। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे, प्रेसिडेंट कलर किसी भी यूनिट को हम लोग तभी देते हैं जब उन्होंने बहुत ज्यादा कोई बेहतरीन एक सर्विस दी हो देश को, जो कि इन्होंने दी ही है, एंड ये एक बहुत बड़ा अवार्ड होता है। तो बस इतना याद रख लीजिएगा कि किस रेजिमेंट को यहाँ पे मिला है, that is para, simple.
So president colour अभी अभी देखो फेब में मिला है, इसलिए चांसेस है कि पूछ लिया जाए। यूनिट्स आपसे नहीं पूछेगा, लेकिन आपसे रेजिमेंट तो पूछ ही लेगा। लेकिन आज क्योंकि गोरखा है कि ये मतलब एक आपको ऑप्शंस ही ऐसे देंगे कि आप कंफ्यूज हो सकते हो। They will be giving you such options, so you got to be very clear in that particular approach. I hope that helps. चलिए नेक्स्ट वन बात करते हैं। एक एक्सरसाइज बहुत ज्यादा न्यूज में थी and that exercise was exercise Cobra Warrior. Cobra Warrior हालांकि मार्च में होनी थी, लेकिन फेब में it was all over the news. Why? क्योंकि ये हमेशा होती है यूके में, यूनाइटेड किंगडम में। बेसिकली हमने देखना था मार्च में होनी थी, बस आपने इतना याद रखना है दैट इंडियन एयरफोर्स की एक्सरसाइज कोबरा वॉरियर जो है, जो कि यूके कंडक्ट करवा रहा था, उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया, which is the one exercise Cobra Warrior. So Cobra Warrior किसकी है? पहली बात एयरफोर्स की है। सो इंडियन एयरफोर्स यहां पे लगा दो एंड प्लस यूके, ये दो कीवर्ड यहां पे हो गए आपका Current Affairs पूरा। कहने का मतलब पता क्या होता है, हर Current Affairs के अंदर कीवर्ड्स पिक करने होते हैं। हमें कोई बहुत ज्यादा बड़ी चीजें नहीं यहाँ पे पढ़नी, just keyword is going to be working as your tool. तो जितना आप कीवर्ड करोगे उतना ज्यादा आपके लिए बेस्ट रहेगा। That's how it is. चलो अब एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर पॉइंट निकल कर आता है, आपको पता होगा coast guard, Indian coast guard. तो ये फोर्टी सिक्स्थ रेजिंग डे इन्होंने सेलिब्रेट किया। कब सेलिब्रेट किया? ऑफकोर्स फेब में सेलिब्रेट किया। सो इंडियन कोस्ट गार्ड में आप देख सकते हो यहाँ पे पठानिया साहब डीजी जो हेड करते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड को, वो यहाँ पर खड़े हैं। Now the most important thing is Indian coast guard day कब मनाते हैं पता है आपको? It is on first of February. First February 2022 को इन्होंने इंडियन कोस्ट गार्ड डे मनाया। That is forty six raising day. 1977 से अभी तक कोस्ट गार्ड बहुत ज्यादा ग्रो कर गई है एंड दैट्स एब्सोल्युटली. मानो पता बिल्कुल नेवल एविएशन को भी मिल चुका है प्रेसिडेंट कलर, बिल्कुल आप सही बोल रहे हो, लेकिन अभी तो पैरा को मिला ना, इसलिए मैंने आपको बताया। तो अभी तो हम फेब का कर रहे हैं ना current affair, since we are doing it for the Feb, that is how it is. हाँ जी, तो मतलब कुल मिला के देखो आपको सिर्फ एक चीज पे ध्यान देना है, जो भी चीज मैं आपको बता रहा हूं बस इसको माइंड में रखते चलिए, that's you are good to go. तो इसमें कोई इतनी मतलब डिफिकल्ट चीज नहीं है, ये सारा काफी इंटरेस्टिंग है एवरीवन। चलो अब आपने आई थिंक स्पर्श इनिशिएटिव का नाम सुना होगा everyone. Sparsh system for pension administration रक्षा। तो बस आपको ये पता होना चाहिए कि स्पर्श इनिशिएटिव डिफेंस में है तो वो किससे रिलेट करता है, that's the very much important thing. तो मैं वही आपको यहां पे बताना चाह रहा हूं कि कभी भी अगर क्वेश्चन आता है आपको स्पर्श इनिशिएटिव पे, तो it is related to what? It is system for pension administration Raksha, Sparsh.
सो बस इतना याद रख लेना कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एमओयू साइन किया है to onboard pension service under Sparsh initiative. बस स्पर्श क्या है, it is related to the pension services, that is very much it. तो ये काफी न्यूज में था स्पर्श, इसलिए मुझे लगा कि मैं आपको बता दूं। सो याद रखिएगा सिस्टम ऑफ पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं इसके ऊपर जैसे एब्रीविएशन के फुल फॉर्म आ जाएंगे। So what is the full form of Sparsh, you should be knowing that, simple बात, गेटिंग इट। सो आपको कभी भी फुल फॉर्म बेटे आती है तो ये आपको एक आइडिया होना चाहिए। और जिनको भी ये अभी ये लग रहा है कि सर PDF कहाँ मिलेगा, पहली बात तो अभी PDF पे ध्यान ना दो, अभी तो आप पढ़ने लिखने पे ध्यान दो जो हम पढ़ रहे हैं। बट अगर आपको अभी ऐसे है कि सांस ऊपर का ऊपर और नीचे का नीचे हो चुका है और बिल्कुल सांस रुकता जा रहा है क्योंकि आपको पता करना है कि कहाँ पे PDF मिलेगा, तो बेटे यहाँ पे PDF मिलेगा, याद रखेगा। Aakash GK booster, I hope that helps. So ये Telegram चैनल है, इसको मैं जूम करके दिखा देता हूँ, इसको आप ज्वाइन, ज्वाइन कर लेंगे। सो यहाँ पे आपको PDF मिल जाना है। आकाश जीके बूस्टर सिंपल है, इसको सर्च कर लो। चलो समझ आ गया जी इतना। सो ये फेब का Current Affairs फिर से रिपीट कर रहा हूं, जिसने अभी तक इस सेशन को शेयर नहीं किया है, सेशन को शेयर कर लो फटाफट से, क्योंकि ये एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेशन तो है ही है, इसमें कोई शक नहीं है। This is certainly a very very important session. चलो क्लियर हो गया जी इतना everyone. So do like, do share the session और सब्सक्राइब तो कर ही लेना चैनल को। I hope that helps. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब, uh, मूविंग अहेड बेटे, आपको शायद पता होगा फर्स्ट ग्लोबल समिट हुई रीइमेजिनिंग म्यूजियम्स इन इंडिया। ये एक बहुत बड़ी समिट हुई है, मैं आपको इसके बारे में बताना चाहूंगा। फेब में हुई थी reimagining museums in India. Why was it done? बहुत सिंपल सी बात है। पहली बात तो ये रीइमेजिनिंग म्यूजियम्स इन इंडिया जो हुई है, इसमें क्या है, field of museum development. India में बहुत म्यूजियम है, लेकिन किस तरह से म्यूजियम को हम लोग और ग्रो कर सकते हैं। गवर्नमेंट ऑल्सो डेवलप कर रही है ट्राइबल फ्रीडम फाइटर्स के ऊपर म्यूजियम, डिफेंस के ऊपर, रेलवे के ऊपर, टेक्सटाइल के ऊपर। तो यहाँ पे जो भी इसमें एक्सपर्ट है उनको एक साथ लाया गया ताकि उनसे सीखा जा सके कि हम लोग अलग-अलग फील्ड में म्यूजियम बना कैसे सकते हैं। How can we do that? This is the biggest question. लोगों को पता ही नहीं है कि म्यूजियम बनाना कैसे, म्यूजियम को कैसे मैनेज करना है। This is the biggest problem. So we got to be knowing this particular thing जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए समझ आ गया इतना। सो ये आपको एक आइडिया होना जरूरी है। चलिए जो नेक्स्ट वन है वो भी हमारी हेरिटेज से जुड़ा है बहुत ज्यादा। एक बहुत शानदार 216 फीट का स्टैचू प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया, अनवील किया, बहुत बढ़िया। It is commemorating Shri Ramanujacharya. लेकिन बात ये आती है रामानुजाचार्य के बारे में आप जानते क्या है, मतलब what exactly do you know about him? Because देखिए यहां पर स्टैचू तो देखिए होना अलग बात है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे लोग इनको जानते नहीं हैं। सो मैं आपको बता दूं, पहली बात तो इनका टाइम पीरियड आप मान के चलिए कि 11th to 12th century AD में ये एग्जिस्ट किए।
फाइन। सो पहले ये स्टैचू, और इसको क्या बोल रहे हैं हम लोग? स्टैचू ऑफ इक्वालिटी। क्या बोलते हैं हम इसको? स्टैचू ऑफ इक्वालिटी बोल रहे हैं। ये एक बहुत बड़े, आप समझ लो, फिलोसफर रहे, सोशल रिफॉर्मर रहे, एक बहुत बड़ी हस्ती रहे अपने टाइम की। इलेवन ट्वेल्थ सेंचुरी एडी की हम लोग बात करते हैं। So that is something we have to be understanding. बिल्कुल। सो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? It is in Hyderabad. Hyderabad में we have got the statue of equality. Simple सी बात है, इसमें ज्यादा डिटेल में नहीं जाना। आप देखोगे भक्ति मूवमेंट वगैरह की बात करते हो तो इनका नाम बहुत आगे आता है, बहुत बड़े फिलोसफर हैं, याद रखिएगा। यहाँ पे भक्ति सेंट श्री रामानुजाचार्य। एक बहुत अच्छी बात है, पंच लोहा जिसको पंच धातु भी बोलते हो, gold silver copper bronze zinc, उसको मिला के ये स्टैचू बना है। और इसको माउंट कहाँ किया गया है? भद्रवेदी, जैसे हम लोग बात करते हैं उसके ऊपर इसको रखा गया। तो काफी इंटरेस्टिंग चीजें हैं, लेकिन हमें सिर्फ ये ध्यान रखना है कि कौन सी सेंचुरी में हुए हैं। तो ये पर्टिकुलर आपको आइडिया होना चाहिए, that is eleven to twelfth century AD में इनका हुआ, मतलब ये प्रेजेंट थे। बात समझ में आ गई इतनी? अच्छा, एक और चीज है जो बहुत ज्यादा एक इंटरेस्टिंग चीज होने वाली है यहाँ पे, वो भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं। Fine, everyone should be understanding this thing, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई भी क्वेश्चन जो है वो आपको पूछा जा सकता है। चलो, the next one which goes on your screen is renaming के ऊपर है। Let me सी कितने लोग कर पाते हैं। सेंटर ने अप्रूव किया कि भाई होशंगाबाद जो है, जो नर्मदा के ऊपर बेस्ड है, उसका नाम नर्मदापुरम हम लोग रखेंगे। वैसे तो पहले नर्मदापुर बोलते थे इनको, बाद में होशंग शाह गोरी जो था उसने अपने नाम पे इसका नाम रख लिया था, लेकिन अब हम लोग क्या कर रहे हैं, इसका दोबारा से नाम नर्मदापुरम रख रहे हैं। और शायद आपको पता होगा बबई एक टाउन है होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में, बबई, उसका नाम हम लोग रख रहे हैं मक्खन नगर। क्यों मक्खन नगर क्यों रख रहे हैं इसका नाम, पता है आपको? मक्खन नगर क्योंकि एक बहुत बड़े जर्नलिस्ट हुए हैं, फ्रीडम फाइटर हुए हैं, मक्खन लाल चतुर्वेदी, उनके नाम के ऊपर इसका नाम रीनेम किया जा रहा है, बबई का, बबई इज ए टाउन। तो ये मैंने इसलिए बताया ताकि आपको ये पता हो कि मक्खन लाल चतुर्वेदी कौन है, क्योंकि उनके नाम के ऊपर अगर एक टाउन का नाम रखा जा रहा है तो भाई इंपॉर्टेंट तो होंगे ही। So that is the reason why I have told you this thing. यही एक रीजन है कि मैंने आपको ये बता दिया। देखो क्वेश्चन अगर आपको कभी भी आते हैं ना इनके ऊपर, of course they won't be direct question, that for sure, indirectly आएंगे, बट एटलीस्ट आपको पता तो हो, you should be able to answer that one. Next one, अगला जो है वो बहुत ही ऑब्वियस है। हमने देखा डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरम, ये बहुत न्यूज में थे। क्यों? Because he is the new chief economic adviser, बहुत बड़ी पोस्ट है। Since he is the new chief economic adviser, so we should be knowing about him. Of course he is a very important person in news. क्या है ये? Person in news. हाँ जी बिल्कुल जेवियर, वो मैं बता चुका हूं पहले भी।
So person in news रहे हैं तो ये पता होना चाहिए। अच्छा, insolvency and bankruptcy board of India है, उसके चेयरपर्सन बने हैं श्री रवि मित्तल। बस इतना पता होना चाहिए, रवि मित्तल साहब चेयरपर्सन बने हैं insolvency and bankruptcy board of India के। ऑन टॉप ऑफ इट आपको शायद पता होगा एक बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है international rubber study group ISRG। तो India is going to head that और के एन राघवन जो है उसके चेयरपर्सन बने हैं। लेकिन मेरा सवाल ये है कि चलो ठीक है, ये एक बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, नेचुरल रबर सिंथेटिक रबर जो है उसकी कंज्यूमिंग कंट्रीज जो है, प्रोड्यूसिंग कंट्री, वो इसमें आती है। बट मैं पूछना चाहता हूं कि भाई इंटरनेशनल जो रबर स्टडी ग्रुप है आईआरएसजी, उसका हेडक्वार्टर कहां पर है? That is my question. Exam में इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, तो कोई बता सकता है मुझे, मतलब what do you think in this regards? K N Raghavan तो पता चल गया इससे एसोसिएटेड, इट्स इन सिंगापुर। तो सिंगापुर जो है वहां पर इसके हेडक्वार्टर्स बेस्ड है। So that is something which gives you some insight. क्यों भाई, सिंगापुर में इसके हेडक्वार्टर्स जो है वो बेस्ड है, इतना बस अंडरस्टैंड कर लेना, that's something which is very important. Feb में ये बहुत ज्यादा न्यूज में थे तो इसीलिए मैंने ये आपको बता दिया। 1944 में बना था, हालांकि ईयर इंपॉर्टेंट नहीं है, but still in case somebody is curious, तो 1944 में ये बना था, बहुत पुराना है। तो रबर का एक बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है, कंसोर्टियम है ये आईआरएसजी, याद रखिएगा, इंटरनेशनल रबर स्टडी ग्रुप। तो पूरा ये देखते हैं कि कहाँ प्रोडक्शन ज़्यादा हो रही है, कैसे प्रोडक्शन एनहांस करें, प्राइस क्या चल रहा है, ये सारी चीज़ों पे फोकस करते हैं सिंगापुर। अभी तक जिसने सेशन को शेयर नहीं किया शेयर कर दो, और अगर आपको अच्छा लग रहा है लाइक जरूर कर देना, because this is session you have been waiting for so long. I am sure आप लोग इसका इंतजार कर रहे थे। अच्छा, आपको सबको पता है कि हमेशा रिपब्लिक डे परेड में फर्स्ट सेकंड थर्ड टेबलू निकाले जाते हैं, पता है आपको ये बात? टेबलू निकालते हैं कि नहीं निकालते? बहुत बढ़िया। तो फर्स्ट कौन सा आया टेबलू? यूपी का टेबलू फर्स्ट आया, पहले तो आप याद रखिएगा यूपी के टेबलू को फर्स्ट प्राइज मिला। तो ये यूपी का था, काशी विश्वनाथ धाम भी था इस पे, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट भी था, तो ये फर्स्ट आ गया रिपब्लिक डे परेड पे। सेकंड कौन सा आया? कर्नाटका का टेबलू आया सेकंड, और थर्ड कौन सा आया? मेघालय का टेबलू आया, याद रहेगा। फर्स्ट यूपी, सेकंड, वैसे तो सेकंड थर्ड नहीं भी पता चलेगा, यूपी आपको पता होना चाहिए बेटे फर्स्ट कौन सा आया, ये अगर आपको पता है तो काम आपका हो गया। अगला, इस बार इन्होंने बहुत इंटरेस्टिंग चीज की, जैसे इन्होंने महाराष्ट्र, जैसे पीपल चॉइस कैटेगरी भी पूछी कि आप ऑनलाइन वोटिंग करो, तो उसमें महाराष्ट्र टॉप पे निकल कर आया, Maharashtra. So Maharashtra is on the top in the people choice category. अब महाराष्ट्र स्पेशल क्यों था? मैंने आपको वैसे एक स्पेशल सेशन में भी बताया था, but in case you don't know तो मैं आपको बता दूं, महाराष्ट्र में इनकी बायोडाइवर्सिटी दिखाई गई थी, इसलिए लोगों को बहुत पसंद आया। तो अगर पीपल चॉइस कैटेगरी देखो तो Maharashtra was on the top. इसमें उनका एनिमल जो शेकरू है, squirrel, bird harial, butterfly blue Mormon, फ्लावर जरूल और ट्री मैंगो, ये सब दिखाया गया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज रही जो कि आपको पता होनी चाहिए। Getting it? सो महाराष्ट्र की पूरी की पूरी बायोडाइवर्सिटी आपको देखने को मिली। इनके टेबलू पे बहुत शानदार था। तो इनके पाँच एलिमेंट हैं, state bird, state animal, state butterfly, state flower, state mango, मतलब स्टेट, अ, ट्री, ये सारा आपको देखने को मिला। टेबलू मतलब होता है बेटे झांकियाँ, झांकियाँ निकाली जाती है ना, उसको बोलते हैं हम लोग टेबलू, दैट्स इट। सो ये थोड़ा सा आप अंडरस्टैंड करिएगा, this is why I just told you कि ये इंपॉर्टेंट है सारी की सारी चीजें, मतलब these are the things which are very much important. अब बेटे बायोडाइवर्सिटी की अगर बात होती है तो मुझे लगता है कि एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज मेरे दिमाग में आ रही है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। बात हुई बायोडाइवर्सिटी की, तो मैं आपको लेकर चलता हूं, एक पैरासाइटिक फ्लावरिंग प्लांट मिला है हमें निकोबार आइलैंड्स में। क्या मिला है? Parasitic flowering plant. Parasitic plant मतलब किसी के ऊपर रिलाई कर रहा है वो अपने न्यूट्रिशन के लिए। एनीवेज, नाउ ये क्या है? इट इज सेप्टेमरेंथस। बस इतना भी याद रख लो, एक सेप्टेमरेंथस है ये वाला plant. It will always grow on the plant species, जैसे ब्लूम वार्प होता है, लेकिन ये जो प्लांट मिला है वो है सेप्टेमरेंथस। ये बस याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंस है इस पर्टिकुलर चीज की। तो हमने क्या देखा कि ये ट्रॉपिकल फॉरेस्ट वगैरह जो वहां पे उसकी पेरिफेरी में पाया जाएगा। This is why it was in a lot of news. तो मैंने ब्लू में वो प्रॉपर तरीके से हाईलाइट किया हुआ है, उसको बस नोट कर लो। निकोबार आइलैंड से पैरासाइटिक प्लांट हमें मिला है। I think that is what makes it very much important. हाँ जी फंजाई, वो अम्ब्रेला शेप मैंने पहले के सेशन में करवा दी है बेटे, आप पहले के सेशन को रेफर करना। अच्छा, एक बहुत इंटरेस्टिंग, अ, अब यहां पर आ रहा है, आपको शायद पता होगा, वाइट चीक्ड मकैक। अगर वाइल्ड लाइफ की बात करते हैं तो वाइल्ड चीक मकैक की बात जरूर आती है। ये बहुत ज्यादा न्यूज में था। अब ये न्यूज में क्यों था, ये भी सवाल है कि why was it all over the news. देखो, इसके न्यूज में रहने का एक बड़ा सिंपल सा कारण ये था कि ये हमें पता ही नहीं था कि इंडिया में एग्जिस्ट करता ना। That's genuine, that's a fact. मैं जब ये बताता हूं तो याद रखेगा, we never knew it exist in India and now all of a sudden we know that it is existing in India. तो कितनी बड़ी बात है, पहली बात तो। तो हमारे लिए बहुत सरप्राइजिंग बात है कि इंडिया में एग्जिस्ट करता है। ये कहाँ पे मिला हमें? अरुणाचल प्रदेश में मिला। पहले हमें लगता था कि चाइना में ही है, इंडिया में नहीं है, लेकिन अब व्हाइट चीक मकैक जो है वो इंडिया में भी आ गए। तो it's a new mammal species which we have found in Arunachal Pradesh, that is Anjaw district. District नहीं भी पता तो चलेगा, बस इसका ये याद रख लेना, स्टेट ऑफ अरुणाचल प्रदेश है बेटे। It's a beautiful state of Arunachal Pradesh, that's how we look at it. White cheeked macaque की यहां पे बात आ रही है, बंदर है basically. Clear? So I hope it helps. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs है, मतलब ये सारे के सारे जो Current Affairs मैं करवा रहा हूं, these are very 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 important from your examination point of view, आप भी जानते हैं। That's the reason I am bringing that up. अभी we are just 27 minutes into the session और आपको पता चल चुका है कि कितना इंपॉर्टेंट सेशन है ये। फाइन, आगे बढ़ते हैं, दो और रामसर साइट्स ऐड हुई हैं। एक है खिजाड़िया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो गुजरात में है, एक है बकीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि यूपी में है। आपको पता होगा वर्ल्ड वेटलैंड्स डे हम लोग मनाते हैं, उस दिन इसको किया गया। हालांकि इंपॉर्टेंट डेज तो मैंने एंड में करवानी ही है आपको, बट स्टिल अगर बात आई ही है तो 2 फरवरी को हम लोग वर्ल्ड वेटलैंड्स डे मनाते हैं। शायद आपको पता होगा, वी सेलिब्रेट या we observe that on second of February. तो इस बार इसकी थीम रही wetland action for people and nature. Wetland action for people and nature, ये आपको पहले तो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। बोले this is actually a very important point जो कि हमें यहाँ पे ध्यान में रखना है। So honestly speaking I don't think ये बहुत ज़्यादा मुश्किल चीज़ें हैं। uh, मतलब we are just suppose to derive the main idea जो कि यहाँ पर है और उससे हमें पूरी की पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी। चलो, अब आपने सुना होगा कि इंडिया का पहला जियो पार्क बन रहा है। जियो पार्क सुना है आपने कभी? It's a very interesting concept actually, India के लिए बहुत नया कंसेप्ट है, वेस्टर्न वर्ल्ड में इतना नया नहीं है, but for India it's a very new concept. तो उसके बारे में मैं आपको बात बताता हूँ। हाँ बोलो, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अप्रूव किया है भारत का पहला जियो पार्क, लेकिन वो कहाँ पे है? मध्य प्रदेश। तो पहले तो आप याद रखो कि एमपी में ये बनेगा। कहाँ बनेगा? एमपी में। बहुत बढ़िया। कितने पैसे लगेंगे ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बेटे वो रॉक वो अलग बोल रहे हो जेवियर, वो रॉक वाला, वो हैदराबाद वाला, वो अलग है, ये जियो पार्क की बात हो रही है। It's a unified area that advances the protection and use of geological heritage in a proper way. तो आप याद रखिएगा जियोलॉजिकल हेरिटेज में तो अलग-अलग तरह की रॉक्स हैं, अलग-अलग तरह के मिनरल्स हैं, तो that is the best place Madhya Pradesh इस तरह की चीजों को लाने के लिए। मतलब ऐसा सबका माना जा रहा है, सबका ऐसा मानना है कि मध्य प्रदेश शायद बेस्ट जगह है इस तरह की कोई भी एक्सपेरिमेंट को करने के लिए, एंड दैट्स अ फैक्ट कि यहां पर इसको लाया गया। Everyone should be clear in their approach, fair enough. तो आई डोंट थिंक कि ये जितने भी पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ ये बहुत ज्यादा मुश्किल कोई पॉइंट्स है, दे आर क्वाइट इंटरेस्टिंग। अच्छा, एक बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs है जो आई एम श्योर बहुत सारे लोगों ने शायद मिस किया होगा। A lot of people have missed out in that particular current affair. What is that? It is the central theme of Economic Survey of India. मैं ये नहीं कह रहा आपने मिस कर दिया, बट बहुत सारे लोगों का मिस हुआ होगा। And what is that? You know, the theme is agile approach. I don't know, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये क्वेश्चन इस बार आ सकता है। इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया की थीम, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, तो याद रखिएगा इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया की थीम है एजाइल अप्रोच। समझ आया? Agile approach is the theme of Economic Survey of India. ये आ, मैंने पहले कभी डिस्कस किया नहीं क्लास में, तो मुझे ऐसा लगा कि मैं यहां पर आपको बता दूं, and that's the reason why I have brought it up. Agile approach बेटे is the theme which we have seen, so I think that is quite important. चलो आगे बढ़ते हैं।
Now if you have not share the session, like ना भी करो, शेयर जरूर कर दीजिए, because when you share only then it reach to the maximum of the people. आगे बढ़ते हैं। पर्वतमाला स्कीम बहुत न्यूज में थी भाई। Parvatmala scheme, why was it in lot of news? Fine, पहली बात भाई कौन सी मिनिस्ट्री की है? नोडल मिनिस्ट्री इसकी है कौन सी? Ministry of road transport and highways. बहुत बढ़िया। Now it is basically national ropeway development programme. Ropeway क्या होती है बेटे? मुझे नहीं पता आपने कभी सुना है कि नहीं। Ropeway is what? Ropeway is उड़न खटोला बोलते हैं। रोपवे होती उड़न खटोला, आप यहां देख सकते हैं। कभी आप कहीं रिलीजियस जगह पे जाओगे पहाड़ों में तो आपको ऐसी रोपवे देखने को मिलेगी इस तरह से। फाइन, तो पर्वतमाला बहुत शानदार चीज है क्योंकि यहां पे हम लोग हिली एरियाज में कनेक्टिविटी भी बढ़ाएंगे और टूरिज्म को भी प्रमोट करेंगे। जैसे बहुत सारे हमारी स्टेट्स हैं, उत्तराखंड, हिमाचल, मणिपुर, जम्मू कश्मीर, नॉर्थ ईस्ट की स्टेट्स, वहां पर ये बहुत ज्यादा जरूरत है और वहां पर हम लोग ये करेंगे। तो कहने का मतलब क्या है, Parvatmala scheme is basically associated with the ropeways. बस ये आपको पता होना चाहिए। पर्वतमाला क्वेश्चन कुछ भी आपको ऑप्शन में दे देगा, इधर उधर की बातें, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ सटीक चीजों को ही पिक करना है। You have to pick on very concrete things. I think that won't be very difficult for you, because देखो कुल मिला के बात यहां पर यही है कि जितने भी आइडियाज हैं हमारे, किस तरह से हम लोग उसको अंडरस्टैंड करते हैं, that is very much important, that certainly which is of immense importance. Fine, और वही मैं यहाँ पे करने की कोशिश कर रहा हूँ। I am just trying to give you the best clarity which is possible, and trust me it is possible. ऐसा नहीं है कि ये पॉसिबल नहीं है, ये क्लैरिटी जितनी भी है हम लोग यहाँ पर इसको बेहतर तरीके से जान सकते हैं और समझ सकते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव नेक्स्ट वन। अब आगे जब मैं बढ़ता हूं तो एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडेक्स मेरे नजरों के सामने आता है। What is that? It is democracy index 2021। Economic intelligence unit का डेमोक्रेसी इंडेक्स है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इंडिया टॉप 50 में है, पाकिस्तान तो टॉप 100 में भी नहीं है। हम टॉप 50 में हमारा रैंक है 46, इंडिया को 46 रैंक मिला है। यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें देखते हैं, जैसे फंक्शनिंग कैसी गवर्नमेंट की, इलेक्ट्रल प्रोसेस कैसा है, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, ये सारी चीज़ें यहाँ देखी जाती हैं। अफगानिस्तान म्यांमार बॉटम पे है, जस्ट बिलो नॉर्थ कोरिया, तो ये तो सबसे खराब है ही है। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट कहाँ पे बेस्ड है? लंदन में बेस्ड है, और इस पर टॉप किया है नॉर्वे ने। बस ये आपको पता होना चाहिए। डेमोक्रेसी इंडेक्स में टॉप पे कौन है? नॉर्वे। वैसे हैरानी तो मुझे होती नहीं है अब, क्योंकि कोई भी इंडेक्स उठा के देख लो, यही लोग टॉप पे बैठे होते हैं। Always and always we have these people on the top, this is a fact. तो ये अब सुन के बिल्कुल भी हैरानी नहीं होती कि नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, यही लोग टॉप पे हैं, ये हमेशा देखा जाता है। So this has been observed all the time, that's how we look at it. Fine. अच्छा, इंडिया में स्टार्टअप का कल्चर बहुत ज़्यादा प्रमोट किया गया पिछले कुछ सालों में, और मुझे ऐसा लगता है कि उसने बहुत पॉजिटिव रंग भी दिखाया है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कैसे।
बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी की गई, सबको पता है। और बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी जो की गई उसके अंदर हमने देखा बॉटलैंड डायनेमिक्स जो एक स्टार्टअप है, बॉटलैंड, बॉटलैब जो है, उसने क्या किया यहाँ पे बहुत बेहतरीन तरीके से एक शो दिखाया जिसको आप बोल सकते हैं ड्रोन शो। आप देख सकते हैं यहाँ पे रायसीना हिल पे किस तरह से ये ड्रोन शो चला है। यू कैन सी हजारों ड्रोन्स जो है उनको यूज किया गया और इस तरह से वहां पे शो दिखाया गया। ये सब ड्रोन्स उड़ रहे हैं हवा में, देखिए। So that's a very interesting thing. तो आप याद रखिएगा ये ड्रोन शो जो हुआ है इंडिया में पहली बार, ये बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी पे हुआ। हमारी जो परेड हुई 26 जनवरी की उसके बाद हुआ of course, and we could see that bot lab ने इन ड्रोन्स को वहां पर उड़ाया है। सो बस ये याद रखिएगा रायसीना हिल जो है वहां पर ये थाउजेंड प्लस ड्रोन्स जो है इनको यूज किया गया है। That's quite important. Next one, हम लोग बात करते हैं कोस्टल वल्नरेबिलिटी इंडेक्स की। किसकी? Coastal vulnerability index. अब आप पहले तो ये जानो कि ये इंडेक्स किसने निकाला है, इंकॉइस। इंकॉइस क्या है? इंकॉइस मतलब Indian National Centre for Ocean Information Services. Clear? INCOIS, INCOIS कौन से मिनिस्ट्री के अंडर आती है? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के अंडर आती है INCOIS. It's under the ministry of earth sciences. Fair enough. Now एक चीज आप याद रखिएगा, हाँ जी जेवियर बिल्कुल, एक चीज आप याद रखिएगा, यहाँ पे देखो क्लाइमेट चेंज भी है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी है, लैक ऑफ रेगुलेशन है, lack of rapid population growth है, उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं जिसकी वजह से वल्नरेबिलिटी बढ़ती है। मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, हालांकि इतने डिटेल में जाना नहीं है। चाहे कंस्ट्रक्शन मटेरियल हो, चैनल डिग्रेडिंग हो, आप ड्रेजिंग करते रहते हैं बहुत ज्यादा, वहां पे टूरिज्म बहुत आता है, तो उसकी वजह से कोस्टल एरिया जो वल्नरेबल हो जाता है। तो उसकी ही यहाँ पर बात की गई है। वैसे आपको पता होगा इंडिया में 7500 किलोमीटर का अप्रोक्सीमेटली हमारा एक कोस्टल एरिया है। फाइन, वहां पे गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, लक्षद्वीप, अंडमान, वेस्ट बंगाल, ये सब स्टेट्स यहाँ पर आएंगी। यहाँ पे फिशिंग विलेजेस भी हैं, पोर्ट्स भी हैं, मैंग्रोव्स है, सब कुछ है। सो ये आपको याद रखना है कि कोस्टल वल्नरेबिलिटी इंडेक्स बहुत इंपॉर्टेंट पिक्चर हमें दिखाता है। That's very simple one, not a very difficult point. हाँ जी, वो लाइट ड्रोन में जल रही है। हाँ जी आशिका बेटे, वो लाइट ड्रोन में ही जल रही थी, वो लाइट ड्रोन में ही जल रही थी। अच्छा, एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडेक्स था, आई थिंक आपने सुना होगा, उसमें दुनिया की इंश्योरेंस कंपनीज को रखा गया। फाइन, सो बेसिकली हमने क्या देखा, ब्रांड जब फाइनेंस की हम बात करते हैं उन लाइफ, तो यहाँ पे टॉप में तो चलो पेंग कंपनी है, वैसे टॉप टेन में पांच तो चाइनीज ही है, लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि L I C is in the top ten, मतलब टेंथ स्पॉट जो है वो एल आई सी का है। मतलब एट पॉइंट सिक्स बिलियन डॉलर्स या कह लो सिक्सटी फोर थाउजेंड करोड़ की जो वैल्यूएशन है, उसके साथ भी see L I C is holding in the top ten spot. So that's again something which matters. ये बहुत ज्यादा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमें पता होना चाहिए।
सो, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, everyone is understanding this point. तो ये आइडिया बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब this is a very basic idea which we need to be looking at. So ये मुश्किल तो नहीं लग रहा आपको? तो इतना बस याद रख लेना कि इंडिया में तो सबसे बड़ी एलआईसी है, दुनिया में भी टॉप टेन पे एलआईसी आती है। नेक्स्ट वन, एक ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप मॉनिटर हमने देखा, अभी दुबई एक्सपो बहुत न्यूज में थी, वहां पे ये आया है। हाँ जी, एलआईसी का आईपीओ आने वाला है, इसलिए मैं वो बता रहा था। सो, हैरानी होगी आपको कि ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप मॉनिटर में टॉप पे सऊदी अरेबिया है, मतलब सऊदी अरेबिया में स्टार्टअप खोलना बड़ा आसान है। उसके बाद नीदरलैंड, उसके बाद स्वीडन है, इंडिया फोर्थ पे है। मुझे नीदरलैंड और इनका तो नहीं लगा, मुझे सऊदी अरेबिया की बहुत हैरानी हुई कि Saudi Arabia is on the top, कि भाई आप वहां पर स्टार्टअप खोल सकते हैं। That's a very big thing, getting it? Just imagine going to Saudi Arabia for the startup opening. So ये अजीब थोड़ा लगता है सुनने में, but that is very much true. So I hope it helps. समझ आया? तो ये काफी ज्यादा न्यूज में था, so we should be having this idea in our minds, all of you. Any doubts? चलो आगे हम बढ़ते हैं। अब एक बहुत ज्यादा चीज थी न्यूज में जिसके ऊपर मैं थोड़ी सी आपको क्लैरिटी देना चाहूंगा। I would like to give you some particular clarity, and what is that? We talk about NIPERS. NIPER पता है आपको, National Institute of Pharmaceutical Education and Research, NIPER. So जब हम बात करते हैं डॉक्टर मनसुख मांडविया की, इन्होंने लॉन्च किया नाइपर रिसर्च पोर्टल। तो यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन है अबाउट नाइपर, उनकी रिसर्च एक्टिविटी, वो इस पोर्टल पे डाली जाएंगी। मेरा सवाल है चलो ठीक है, फार्मास्यूटिकल रिसर्च में ये आईआईटी जैसे इंजीनियरिंग के लिए होती है, फार्मा के लिए बेस्ट होता है, लेकिन ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है? It is under Ministry of Chemicals and Fertilizer. याद रखिएगा, Ministry of Chemicals and Fertilizers ये इसके अंडर आती है। तो आपको पहले तो ये पता होना चाहिए कि जो भी हमारे नाइपर्स हैं, जो इंस्टीट्यूशन है नाइपर्स, उसका जो पोर्टल तो बना है, लेकिन ये कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of Chemical and Fertilizer. तो फार्मा का सारा जो भी देखा देख रेख है वो यही मिनिस्ट्री करेगी, ये आपको पता होना चाहिए, pharma. Alright, so that's not a difficult one, it should be very much clear. Anyways, अब एक बहुत इंटरेस्टिंग uh, पॉइंट है जो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। आपको शायद मेदाराम जात्रा के बारे में पता होगा, एक बहुत शानदार फेस्टिवल है ट्राइबल्स का, स्पेशली मेदाराम जात्रा 2022। Now why in 2022 all over it was in a lot of news? That's a good question. देखिए मेदाराम जात्रा बहुत न्यूज में इसलिए रहा क्योंकि हमने देखा मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने बोला कि हम लोग लगभग सवा दो से ढाई करोड़ रुपए देंगे इस फेस्टिवल के लिए तेलंगाना को। That's a very big thing. तो आपको यहाँ पे पता चला कि चलिए अगर मिनिस्ट्री ने इसको पैसे देने की बात की, मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तेलंगाना स्टेट का ये फेस्टिवल है, it is known as Medaram Jatara. Simple सी बात है, अभी फेब में it was all over the news, इसलिए मुझे लगा ये मैं यहाँ पर इंक्लूड कर दूं।
बात समझ में आई कि नहीं? सो, आप रियलाइज कर रहे हो कि कितने इंपॉर्टेंट ये पॉइंट्स हैं, मतलब how important all these current affairs are, ये तो आप रियलाइज कर ही रहे होंगे। चलो एनीवेज, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है आ, मेरे सामने जो मैं आपके सामने रखने वाला हूं, वो है पंडित जसराज के बारे में। आपने शायद इनके बारे में सुना होगा कभी, however he is no more with us, इनका तो अब निधन हो चुका है, at the age of 90 he passed away. लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने लॉन्च की पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन। तो क्योंकि पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन आई तो Pandit Jasraj all over is in lot of news, ये तो न्यूज में आएंगे ही क्योंकि इनके नाम पे फाउंडेशन आ गई है। अब क्योंकि ये न्यूज में आते हैं तो हमें इनके बारे में एक आइडिया होना चाहिए, we should be having a clear cut idea about him कि भाई ये करते क्या थे, ये किस चीज से जुड़े हुए थे। तो देखिए क्लासिकल संगीत में इनका बहुत बड़ा एक स्तर था, और उसके साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा that he was a classical vocalist. So यहाँ पे मेवाती घराना जो है उससे बिलोंग करते थे, इनको बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले, चाहे संगीत नाटक अकेडमी हो, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्मश्री, हर अवार्ड इन्होंने देखिए सिविलियन अवार्ड जो है अलग अलग इनको मिलते रहे हैं। That is what explains about Pandit Jasraj. So बस इतना आप अंडरस्टैंड कर लीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल सौम्या, पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन की मैं यहाँ चर्चा कर रहा हूँ। ऑफकोर्स उनकी मृत्यु के बाद, अभी कोविड में उनकी डेथ हुई थी, आई एम नॉट श्योर कि कोविड से हुई थी कि अदरवाइज हुई थी, बट ही वॉज 90 एंड इसीलिए पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन बनी है। तो ही वॉज ग्रेट म्यूजिशियन। बस इतना याद रखना है कि ये कोई इंस्ट्रूमेंट प्ले नहीं करते थे, ही वॉज अ वोकलिस्ट, क्योंकि या तो कोई इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हो जैसे जाकिर हुसैन वगैरह, ये वोकलिस्ट है, वोकलिस्ट। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एड्रेस किया thirtieth national commission for women foundation day programme. Clear? National commission for women एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, उनका एक प्रोग्राम था, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहां पे she the change maker was the theme. क्या था theme? She the change maker. ये काफी ज्यादा न्यूज में रहा। सो नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन तो इंपॉर्टेंट बॉडी है ही है, लेकिन she the change maker was all over the news. This is the reason why I have told you कि आपको यहां पता होना चाहिए। एनीवेज, अब फेब में एक और बहुत इंपॉर्टेंट डे आता है, आपको शायद ये बात पता होगी, थर्टींथ ऑफ फरवरी की हम लोग अगर बात करें, यू शुड बी नोइंग। 8 मार्च का तो सबको पता है international women's day, but what about the national women's day, ये कोई बताएगा मुझे? कौजा, अभी तो स्टार्ट हुई है बेटे क्लास, नेशनल वुमेन्स डे तो बता दो मुझे बेटे। नेशनल वुमेन्स डे होता है थर्टींथ ऑफ फरवरी। हमारी यहाँ पे एक बहुत महान हस्ती है, आई एम श्योर आपको पता होगा इनके बारे में, श्रीमती सरोजनी नायडू जी। तो सरोजनी नायडू जो है, इनके नाम के आगे तो कितने भी मैं अगर वो लगाऊं वो कम है, इतने ज़्यादा इनके पास क्रेडिट्स हैं। नाइटिंगेल ऑफ इंडिया तो है ही है, कांग्रेस की पहली महिला प्रेसिडेंट बनी 1925 में, इंडियन वुमेन को इन्होंने रिप्रेजेंट किया राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, बहुत कुछ इन्होंने किया है। तो इनके ही बर्थडे पे हम लोग नेशनल वुमेन्स डे मनाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। We are observing this national women's day on her birthday, so I hope that helps. तो आई एम श्योर कई लोगों को शायद ना पता हो ये, पर अब आपको पता चल गया है एवरीवन। चलिए आपको मैं बताना चाहूंगा, एक बड़ी हैरानी की बात हुई, सऊदी अरेबिया ने first ever yoga festival organise किया मिडल ईस्ट में। हमने देखा सऊदी अरेबिया ने योगा फेस्टिवल जो है, जो कि मतलब इंडिया के बहुत ज़्यादा करीब है दिल के, उसको ऑर्गेनाइज किया है। So that is something which matters a lot. ये हमारे लिए कम से कम बहुत ज़्यादा चीज़ मैटर करती है, तो ये हमें कम से कम पता होना चाहिए। वी शुड नो कि कौन सी कंट्री है जिसने इसको किया है organise. So I don't think it's a very difficult thing for you guys to understand. चलिए अब मैं कुछ स्पोर्ट्स के उसके ऊपर आपको लेकर जाना चाहूंगा। I would like to talk something about the sports. I am sure, uh, कुछ ऐसी स्पोर्ट्स की जो चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में बनी रही, उसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा, uh, Australian Open 2022 Australian Open. I think आप सबको पता है राफा यानी कि Rafael Nadal got it, and महिलाओं में चैंपियन वाज एशली बार्टी। तो इस साल का तो यही हुआ है अभी, इस साल का जो हम लोग बात करते हैं ग्रैंड स्लैम, वो तो यही है ना, ऑस्ट्रेलियन ओपन ही है। लेकिन बात आती है what about the other grand slams जो कि लास्ट ईयर में हुए, क्या आपको वो पता होने चाहिए? I feel कि आपको थोड़ा बहुत आइडिया उसमें जरूर होना चाहिए। So I would like to give you that idea as well. मैं वो भी आपको आइडिया देने की चेष्टा करूंगा, कोशिश करूंगा। I hope it helps. तो ध्यान दीजिएगा बस इतना, 2021 का जो फ्रेंच ओपन रहा जो मई जून में हुआ था, उसमें the champion was Novak जोकोविक एंड महिलाओं में of course Barbara was the champion. Wimbledon जो हुआ जून जुलाई में, उसमें फिर से नोवाक जोकोविक जीता and Ashleigh Barty was the champion. And हम लोग जब बात करते हैं यूएस ओपन जो अगस्त सितंबर में हुआ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें नोवाक जोकोविक हारा और डैनियल मेदवेदेव जीता। तो पिछले साल तो राफा को कोई चांस मिला नहीं, लेकिन इस बार नोवाक जोकोविक खेला नहीं था क्योंकि वैक्सीन का बहुत बड़ा इशू हो गया था, तो ये हमें देखने को मिला। तो ये बात याद रखिएगा, that is also very important thing कि जो नोवाक जोकोविक है, he did not play because he did not take the vaccine, इसलिए ऑस्ट्रेलियन ओपन में इसको खेलने नहीं दिया। ये शायद आपको पता होगा, everyone knows that. So Novak जोकोविक could not play, he could not participate, I think you know that. So ये बहुत बड़ी बात है।
Getting it? So everyone should be having this basic idea at least. ये छोटे-छोटे आइडियाज आपको होने चाहिए। ग्रैंड स्लैम्स बहुत बड़े इवेंट्स होते हैं। चलो अब आपको, अ, विमेन एशिया कप पता होगा, विमेन एशिया कप हॉकी हुआ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था इवेंट फेब में जो हुआ है स्पोर्ट्स का, तो उसके ऊपर हम लोग चर्चा करते हैं। इसमें हमने क्या देखा, जापान ने साउथ कोरिया को हरा के जीत तो गई, लेकिन ब्रॉन्ज मेडल इंडिया ने जीता चाइना को हरा के। सो इंडिया थर्ड पायदान पे रही, India got the bronze medal. क्या मेडल मिला बेटे? इंडिया को ब्रॉन्ज मेडल मिला। So this is one thing which you got to be understanding. ये हमें थोड़ा सा आइडिया होना जरूरी है। India is getting the bronze medal over here. चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट वन, इंडिया थर्ड आई है। P R Sreejesh, I think इनको कोई वो नहीं, आपको मुझे बताने की जरूरत नहीं है क्या करते हैं, वैसे मैं बता देता हूं। Goalkeeper of Indian hockey team, of course इनको world game athlete of the year 2021 award मिला है, तो ये एक बहुत बड़ा अवार्ड है जिससे इनको सम्मानित किया गया है। पी आर श्रीजेश इनका नाम है। सो, ये बस याद रखिएगा कि हॉकी प्लेयर है, बहुत शानदार हॉकी प्लेयर है, that's one thing. And on top of it he is basically a goalkeeper. Indian, uh, जो हॉकी टीम है, फील्ड हॉकी टीम है, उसमें गोलकीपर आपने शायद देखा होगा इनको। Of course he is a great player. Neeraj Chopra को कोई बताने की जरूरत नहीं है कि कौन है। Has been nominated for the Laureus World Breakthrough of the Year award. बहुत बड़ा अवार्ड होता है Laureus World Breakthrough of the Year award, इसके लिए इनको नॉमिनेट किया गया। That's again a very big thing. So ये नीरज चोपड़ा के बारे में आपको पता होना चाहिए। अच्छा, this young boy, he is a teenager, 16 years old, chess player है, बहुत बड़े ग्रैंड मास्टर, इनका नाम है R Praggnanandhaa. He defeated number 1 player Magnus Carlsen. Magnus Carlsen को इन्होंने धूल चटाई, इन्होंने हराया। तो अल्टीमेटली आपसे अब ये क्वेश्चन आ सकता है कि मैग्नस कार्लसन जो है वो कहाँ के हैं, तो मैं इतना आपको बताना चाहूंगा, Magnus Carlsen belongs to Norway, he is a Norwegian player. So Magnus Carlsen को इन्होंने हराया है, that's a very big deal. So should be able to understand this. क्यों भाई, क्लियर हो गया? अच्छा, आपको पता है यूनिकॉर्न एंटरप्राइज क्या होता है? Which price, which, which enterprise is unicorn, बताइए, व्हाट डू यू थिंक? चलो, यूनिकॉर्न होता है जो 1 बिलियन डॉलर को टच करता है, 1 बिलियन डॉलर को क्रॉस करता है, यूनिकॉर्न वही रहेगा। मतलब आप ये मान के चलिए दैट अगर यूनिकॉर्न बनना है तो लगभग 7600 करोड़ को क्रॉस, क्रॉस करना पड़ेगा, 7600 करोड़ रुपीस को आपको क्रॉस करना पड़ेगा वैल्यूएशन को, मतलब अगर आप रुपीस में कन्वर्ट करते हो तो। हाँ जी बिल्कुल जेवियर, बिल्कुल, यहाँ बाईजूस की बात नहीं कर रहा मैं, मैं बात कर रहा हूँ चेन्नई सुपर किंग्स की। ये पहला स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न एंटरप्राइज बना है इंडिया का। It is the first sports unicorn enterprise. ये आपको पता होना चाहिए that yes, it's not a small thing, it's a very very big thing. So ये थोड़ा सा आप अंडरस्टैंड करिएगा।
Everyone should be having a bit of idea about these things as well. छोटे छोटे पॉइंट्स जो है कम से कम इसके बारे में हमें पता होने चाहिए। अच्छा बिल्कुल यूनिकॉर्न बनना बहुत एक सौभाग्य की बात होती है, तो ऑफकोर्स ये बने हैं, दैट्स अ बिग थिंग। अच्छा ये देखना, Mumbai is going to host 2023, लेकिन ओलंपिक्स नहीं, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का एक सेशन। सो आईओसी जो है इंटरनेशनल ओलंपिक्स को देखती है, उसके एक सेशन को होस्ट करेगा। 1983 के बाद पहली बार हम लोग होस्ट कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात है, दैट्स अ वेरी बिग थिंग। और इतना बस याद रखना कि यहाँ पे काफी सारी जो चीजें हैं उसको डिस्कस किया जाएगा। अब द बेस्ट पार्ट इज, आपको इतना पहले पता होना चाहिए कि 2024 का ओलंपिक्स तो लॉक हो गया, पेरिस में है, 2028 का एलए में है, फाइन, 2032 का है हमारा ऑस्ट्रेलिया में ब्रिस्बेन, लेकिन 2036 का कहाँ है अभी we still are not aware. तो लेट्स सी, लेट्स सी, हो सकता है कि वो इंडिया में हो जाए, मतलब we are fingers cross, we don't know yet, but ये देख सकते हैं। Yes Tushar, absolutely, Byju's is gonna sponsor the FIFA as well, absolutely. ये आप थोड़ा सा याद रखिएगा, uh, that's very very, uh, big thing जो कि यहाँ पर हमें देखने को मिली। तो मेरा मानना यह है कि भाई ये सब पॉइंट्स जो है कम से कम आपको एक क्लैरिटी के साथ अगर पता हो, so that's a very good thing, मतलब ये काफ़ी आपको हेल्प करता है। बिल्कुल मैं बुक्स करवाऊंगा, आपको चिंता ना करें, बुक्स बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है मेरे पास आज जो मैं लेकर आया हूँ, वैसे तो हमेशा होती है, लेकिन आज की जो बुक्स है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। So we are going to be talking about the books now. हम लोग काफ़ी सारी जो किताबें हैं उनके बारे में यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं, सो चिंता मत करो, everything which is important will be delivered to you in the session, जैसे कि हमेशा करता ही हूँ मैं। हाँ, आईओसी के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ऑफकोर्स लॉजेन में है, लॉजेन यानी कि स्विट्जरलैंड में है, दैट्स इट। लॉजेन यानी कि स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर्स है। सेशन अगर आपने शेयर नहीं किया, do share the session. I think we can have 500 plus live watching as well. Like कर दो अगर लाइक नहीं किया है, do subscribe the channel as well. Next one, एक टाइटल, एक बुक थी जो मुझे लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, फियरलेस गवर्नेंस। किरण बेदी ने इन, इसको लिखा है, फर्स्ट आईपीएस महिला इंडिया की, और बहुत ज़्यादा इनके नाम तो बहुत इंपॉर्टेंट है ही है, तो ये आपको कम से कम पता होना चाहिए। तो श्रीमती किरण बेदी जो है उन्होंने इस किताब का लेखन किया है, वेरी बेसिक। क्यों भाई क्लियर हुआ इतना? सो ये इंपॉर्टेंट किताब है इसलिए मैंने आपको ये बताई है। नेक्स्ट वन, ऑपरेशन खात्मा। सो जो स्टोरी है India's most successful surgical strikes की, वो किताब यहाँ पे लिखी गई अश्विनी भटनागर और आरसी गंजू के द्वारा। ये भी मुझे तो टाइटल ही बड़ा इसका इंटरेस्टिंग लगा, ऑफकोर्स मैंने पढ़ी नहीं है, but that's quite an important one, so we should be at least able to understand this point. यहाँ पे काफी सारे लोग मुझसे पूछ रहे हैं सर PDF कहाँ पे मिलेगी? बेटे वैसे तो मैं बता चुका हूँ आपको, बट स्टिल मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। ये टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे you are going to get the PDF. This is my Telegram channel, Akash ji के बूस्टर ढूंढ लो और वहां पे PDF आपको मिल जानी है।
सागरिका घोष ने लिखा एक किताब को जो कि बहुत इंपॉर्टेंट किताब है ऑन श्रीमान, यहाँ पे अभी हमारे बीच में नहीं है, former prime minister Atal Bihari Vajpayee ji. तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के ऊपर ये किताब जो है इसको लिखा गया है। Again quite an important one this is. हाँ जी, समझ आया? सो आई डोंट थिंक ये ज़्यादा मुश्किल है, काफ़ी ये इंटरेस्टिंग किताबें हैं सारी की सारी जो कि हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, एंड इसीलिए मैं आपसे डिस्कस भी कर रहा हूँ ये ऑल दीज बुक्स। चलो next one, India and India that is Bharat, जैसे सिविलाइजेशन, कॉन्स्टिट्यूशन, कॉलोनियलिटी, ये जे साई दीपक ने किताब लिखी, that was again all over the news in the Feb. So Feb 2022 में काफी न्यूज में थी इंडिया दैट इज भारत। तो, अ, ये तो आपको पता ही है, प्रियम्बल के अंदर ही हम लोग देखते हैं इससे रिलेटेड चीजें, तो ये भी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। फाइन। हाँ जी बेटे, मैं बिल गेट्स पे जा रहा हूँ अभी, चिंता ना करिए, I am going to that only. Fine, how to prevent the next pandemic जो है उन्हीं के ऊपर हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। चलो, so now the next book which comes to my mind is very interesting, and that is a book by Bill Gates, and that is how to prevent next pandemic. ये, ये भी इंपॉर्टेंट किताब है, ये आ सकती है आपको। इनफैक्ट uh, इन्होंने, आपको पता होगा, how to avoid climate disaster भी इन्होंने पहले पब्लिश की थी और ये भी यहाँ पे पब्लिश की है। तो यहाँ पे कैसे स्टेप्स हो सकते हैं जहाँ पे हम लोग हेल्थ केयर के ऊपर भी काम करें। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग किताब का मतलब नाम ही काफ़ी इंटरेस्टिंग है। That's the reason we should be at least understanding this point. Getting it? अच्छा, डिजिटल इंडिया, डिजिटल इकोनॉमी की सभी बात करते हैं, उसके ऊपर भी किताब हमें देखने को मिली रो खन्ना के द्वारा, एंड आई फील कि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग किताब रही। Why, I will tell you about that as well. Now this is a book known as dignity in digital age, making tech work for all of us. ये आप देख सकते हैं, ये किताब रो खन्ना के द्वारा। सो, किताब किसने लिखी है? रो खन्ना ने किताब लिखी है। जो भी हमारा चेंजिंग लाइफस्टाइल है और किस तरह से हम लोग देखते हैं, एक गैप भी आ गया है, कुछ लोगों के पास अच्छी चीज़ें हैं, गैजेट्स हैं, कुछ लोगों के पास नहीं है। That is also a problem. So this is how we look at it. I hope it helps. तो ये किताब भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में बनी रही एंड इसलिए मैंने आपके सामने ये किताब भी रखी है। एनीवेज, uh, आपको पता होगा हमारे नोबेल लॉरेट श्री रविंद्रनाथ टैगोर, बहुत बड़े नोबेल लॉरेट, उनके ऊपर भी एक किताब लिखी गई है, वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। It is a history of Sriniketan. So Rabindranath Tagore pioneering work in the rural कंस्ट्रक्शन। तो श्री निकेतन जो है उसके ऊपर भी यहाँ पे किताब लिखी गई है। It has been written by Uma Das Gupta. So I think, uh, बस ये किताबें अगर हमें पता हो, जस्ट फोर फाइव बुक्स, तो वी आर गुड टू गो। तो हमें एटलीस्ट एक आइडिया होना चाहिए कि ये किताबें किसने लिखी हैं। मैंने आपको वैसे तो इनका कंटेंट भी थोड़ा बहुत बताया है, which I thought should be very interesting for you guys to understand. और देखो यहाँ पे कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि जो बहुत ज़्यादा, अ, हाई फाई है जो आपको समझना है। Everything is understandable, I know, and आप इनको समझ पाएंगे, दैट्स अ फैक्ट। ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप समझ ना पाओ। अच्छा, आपको शायद पता होगा एशियन गेम्स होने वाली है। एशियन गेम्स भी फेब में बहुत न्यूज़ में रही। तो 2022 की जो एशियन गेम्स हैं they will be held in China. आपको शायद पता होगा हॉन्जू में होंगी। चलो अब पता नहीं, वैसे तो ठीक ठाक पता नहीं होंगी कि नहीं पता, क्योंकि अभी आप देखोगे वहां पे कोविड फिर से आ रहा है। लॉकडाउन भी चाइना ने लगाया था, it was all over the news. So I just hope, fingers crossed कि दोबारा कुछ भी ऐसा ना हो। एनीवेज, अब यहाँ पे खास चीज़ क्या है, यहाँ पे बहुत सारे स्पोर्ट्स है, लेकिन खास बात है e sports and break dancing are going to debut. E sports पता क्या होता है? What is e sports? E sports मतलब कंप्यूटर की जो गेम्स खेलते हो आप, that is what e sports are all about. So वो डेब्यू करने वाली है। इनफैक्ट ये एक बहुत बड़ी बात है, ब्रेक डांसिंग भी यहाँ पे आ रही है। सो आपको पता होगा यहाँ पे ओलंपिक जो काउंसिल ऑफ एशिया है उसने भी अप्रूव कर दिया है। क्रिकेट भी इसमें आ रहा है, तो इसमें रोमांच काफी बढ़ने वाला है। This is what we need to be knowing. ये, ये कुछ नोट है जो मैं आपको देना चाहता था। Getting it? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो कहने का मतलब यह है कि आप देखो कि कितना ट्रांजिशन आ रहा है हर एक चीज में। आज से कुछ साल पहले तक शायद किसी ने सोचा भी ना हो कि कंप्यूटर पे गेम्स खेलने से, uh, you certainly can go on to win such medals, but now it is all possible. So these are the things which we need to understand कि भाई बहुत कुछ चेंज हो गया है। सर्टनली इसमें कोई शक नहीं है that so many things have changed over a period of time. चलो अब आगे हम लोग बढ़ते हैं एक स्कीम के ऊपर, that is known as smile scheme. क्या है? आप एक चीज सोच रहे हो, अभी एक घंटा भी पूरा नहीं हुआ है, हमने कितना Current Affairs कर लिया है, can you think that? So आप ये अज्यूम करो कि मतलब with the pace we go, जिस क्वालिटी को हम लोग यहाँ पे मेंटेन करते हैं, कॉस्ट वो, वो कहते हैं ना टाइम, अ, अ, का जितना आप डाल रहे हो और उसका बेनिफिट आपको कितना मिल रहा है, that is very high for this session. आप ये सोचिए, for every one minute spent you are getting so much in this session, that is the beauty of this session I feel, और वही इसको थोड़ा सा अलग बनाता है बाकी सेशन से। चलो अब आप ये अंडरस्टैंड करिएगा व्हाट इज स्माइल। स्माइल जो है department of social justice empowerment के अंडर है। दूसरी बात, it is support for marginalized individuals for livelihood and enterprise. That is what SMILE is all about. याद रखिएगा स्माइल क्या है, यही है support for marginalized individual for livelihood and enterprise. That's how we look at it.
फाइन, सो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, everyone is very clear about this point. So ये बस इतना याद रखिएगा कि स्माइल स्कीम जो है, स्माइल योजना, इसी के साथ लिंक करती है। It is basically associated with this thing only. हाँ जी, अब एक और पर्सन इन न्यूज रहे बहुत ज़्यादा, आपको शायद पता होगा, अ, जर्मनी की हम लोग बात करते हैं। जर्मनी में चलो चांसलर तो होते ही हैं, लेकिन जर्मनी में प्रेसिडेंट भी है। तो हमने क्या देखा, we saw Frank Walter Steinmeier has been elected to the second term for Germany's president. हालांकि जर्मनी में प्रेसिडेंट का इतना रोल नहीं है, चांसलर ही है जो सब कुछ करते हैं, बट स्टिल मतलब if it was in the news, so that's why I thought I should be discussing it with you. That's the reason I have discussed it with you. हालांकि इनका रोल जो है वो काफी लिमिटेड ही रहेगा। चलो आगे बढ़े। So let's certainly move ahead in this direction. अब आगे जब हम बढ़ते हैं, we find a very interesting thing once again. It is Maitri Scholarship Program. Which one? Maitri Scholarship. Question आएगा कि मैत्री स्कॉलरशिप प्रोग्राम इंडिया और किस कंट्री के बीच में है, तो ऑप्शंस होंगे Bangladesh, Nepal, Sri Lanka, Australia. So answer would be Australia. 11 million dollar का ये प्रोग्राम है for Indian students. Now that's not a small, that's not a small thing, ये एक बहुत बड़ी चीज है। तो आपको पहले तो अंडरस्टैंड करना है कि इतना बड़ा अमाउंट जो डिसबर्स किया जाएगा for Indian students, that certainly means a lot for us, and वही चीज आपको ध्यान में रखनी है। So that's the only thing which you have to be keeping in your mind. That's absolutely very important scholarship which we talk about. चलिए, समझ आया बेटे इतना? नाउ हैविंग सेड दैट, एक बहुत ज्यादा न्यूज में थी चीज जिसको हम लोग बोलते हैं सेहत। सो आई थिंक आपने सुना जरूर होगा इसके बारे में, सेहत के बारे में। व्हाट इज सेहत? सेहत is not just health, it is very important one. It is service e health assistant and tele consultation. That is what Sehat is. It is basically a collaborative initiative जिसमें Indian air force, Indian navy, Indian army तीनों है। तो ट्राई सर्विसेज जो है वो यहां पर इन्वॉल्व है सेहत में। पहले तो आप ये अंडरस्टैंड करिए। Now it is basically related to the home delivery of the medicine. Not only that, we see it's a tri services tele consultation service of Ministry of Defence. जो भी उनके पर्सनल्स हैं, जो भी ऑफिसर्स हैं, उनकी फैमिलीज हैं, उनके लिए ये रखा गया। तो इसको लॉन्च भी किया गया था। सेहत स्टे होम ओपीडी जो है, स्पेशली कोविड के टाइम पे हमने देखा इसने काफी ज्यादा हेल्प की है। तो आपको बस ये पता होना चाहिए सेहत किसके लिए है। It's for people serving Indian army, Indian navy, Indian air force. और इसके अंदर काफी सारी चीजें हैं, ओपीडी है, यहाँ पे होम डिलीवरी ऑफ मेडिसिन है, टेली कंसल्टेशन है, ये सारी की सारी चीजें हैं जो यहाँ पर इनको प्रोवाइड करवाई जा रही है। सो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस बहुत क्लोजली इसको ऑब्जर्व करती है। डिफेंस हेल्थ आप यहाँ पे कह सकते हैं जो कि इसमें बहुत क्लोजली इन्वॉल्व है। I hope it helps.
सो बात समझ में आई कि नहीं आई? तो आप बस इतना नोटिस कर लेना कि जितने भी ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं ये डायरेक्टली कई बार क्वेश्चन में आ जाते हैं, मतलब you never know when are these points asked in the paper. अच्छा, एक छोटा सा पॉइंट मैं यहाँ पे ऐड करना चाहता था एक अलग से। आपको शायद पता होगा नीति आयोग ने फोन पे और अमेजन वेब सर्विसेज के साथ मिलके एक बहुत शानदार चीज की। इन्होंने ऑर्गेनाइज की क्या, एक वर्चुअल फिनटेक ओपन, शायद आपको पता होगा इट इज ओपन हैकाथॉन की हम बात करते हैं, तो इसको ऑर्गेनाइज किया गया था। तो यहाँ पे किसने किया है, चाहे आपको फोन पे नहीं याद रहे ठीक है, लेकिन नीति आयोग जरूर पता होना चाहिए हैकाथॉन जो इन्होंने फिनटेक ओपन हैकाथॉन की, because fintech was all over the news because of various reasons, that is why we should be at least having this idea. हमें कम से कम इसके बारे में एक बेसिक आइडिया जरूर होना चाहिए। That's the reason I have put this across. हाँ जी, आ, बिल्कुल कपिल, मैं आपसे एग्री करता हूँ। कल मैं क्वेश्चंस लाऊंगा, चिंता ना करो। कल शाम को छह बजे मैं Current Affairs के बहुत सारे क्वेश्चन लाने वाला हूं आपके लिए। पता है आपको ये बात? तो मैं आपको एक बार बता देता हूं बेटे, जिसको नहीं पता है, tomorrow at six P M I will bring be bringing so many questions of current affairs, उसके लिए तैयार हो जाना। कल कल मैराथन है, आपको शायद पता होगा, मैं ले रहा हूं मैराथन, सो काफी मजा आने वाला है। अच्छा, एक बहुत ज्यादा न्यूज में थी चीज, वो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। Global centre of excellence in affordable and clean energy कहां पर बना है? बहुत बड़ी बात है, ये इंडिया में बना है और इंडिया में आईआईटी धारवाड़ में बना है। सो ये पॉइंट बहुत मुझे इंपॉर्टेंट लगा जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। आईआईटी धारवाड़ में हमने देखा इसको मतलब बनाया गया है, and that certainly is very big thing जो कि हमारे लिए मतलब बहुत प्राउड की बात है। It's a matter of great pride for all of us being Indians कि हम लोग इस तरह के सेंटर्स इंडिया में बनते हुए अब देख रहे हैं, जो कि कभी बाहर यूरोपियन कंट्रीज या दुबई वगैरह जैसी जगह पे बनते थे, अब यहाँ पर बन रहे हैं, तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। That's a matter of great pride. चलिए आगे बढ़े। सो, जिसने अभी तक इस सेशन को शेयर नहीं किया, शेयर कर दो। एंड अगर आपको यूजफुल लग रहा है, अगर सिर्फ आपको यूजफुल लग रहा है तभी लाइक करना, नहीं तो मत करना। If you find it useful do like the session, all of you, everyone like जरूर से जरूर कर देंगे सब लोग। सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा वैसे। चलो, I am glad that you all are on the right track. आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये थर्टीएथ जनवरी की चीज़ है, लेकिन मुझे लगा आपको मैं बता दूं थीम क्या रही वर्ल्ड लेप्रेसी डे की, united for dignity. World leprosy day में या कहीं पे भी आप बात करते हैं तो प्रॉब्लम यही होती है कि आप डिग्निटी कैसे प्रोवाइड करेंगे। किसी को भी अगर लेप्रेसी होती है तो कोई भी लोग उनके आसपास नहीं जाते, उनका मजाक उड़ाया जाता है, तो डिग्निटी की बहुत कमी हो जाती है, and that is the biggest problem in case of leprosy. So यही चीज़ यहाँ पर देखी गई कि डिग्निटी प्रोवाइड कैसे की जाए, this is the biggest challenge, और उसको यहाँ पर सॉल्व किया गया है। So that's a very interesting thing.
फोर्थ फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे होता है। कई साल तक एक ही थीम चलती है, जैसे I am and I will पहले चलती थी, इस बार चेंज हो गई है थीम अगले कुछ सालों के लिए, and the theme is close the care gap. Theme क्या है? Close the care gap. So this is the theme which we see. ये क्या है? ये थीम है वर्ल्ड कैंसर डे की। That's how we look at it. बात समझ में आई कि नहीं आई? सो ये पॉइंट हमें कम से कम पता यहाँ पे होना जरूरी है। It's a very important one which I feel you should be having a clear cut idea about. So any doubt still here? I feel ये तो सर सबको यहाँ पे क्लियर हो ही गया है। Everyone is very clear about these particular points. चलो आगे बढ़ते हैं, क्योंकि देखो ये सारी की सारी न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड पल्सेस डे होता है दस फरवरी को। यहाँ पे हमने देखा theme was pulses to empower youth in achieving sustainable agri food systems. Sustainable agri food systems, इसकी हमने यहाँ पे बात की। That certainly is a very very important theme which should be knowing. अच्छा, फिर वर्ल्ड रेडियो डे कई एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है, यूनेस्को हेल्प करता है मनाने में। सो वर्ल्ड रेडियो डे की थीम क्या रही? To radio to trust. To radio to trust was the theme precisely. ये भी हमें यहाँ पे पता होना चाहिए। सो ये कुछ कुछ ऐसी थीम्स होती हैं जो मतलब मुझे ऐसा लगता है कि आपको पता हो। दैट्स द रीजन मैं ये डेज बताता हूँ, नहीं तो ये डेज तो चलो स्टैटिक जीके में करवा देते हैं, लेकिन यहाँ पे करवाने का यही फायदा है that you get to know about these particular things precisely. Alright, जैसे world day of social justice, यहाँ पे थीम रही achieving social justice through formal employment. Twenty February को हमने ये डे जो था ये होता हुआ देखा है। Fair enough. So I assume कि यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होगा, everybody is clear about the things which we have done. हमने काफ़ी सारी चीज़ें देखी हैं, स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई, इंटरनेशनल न्यूज़ देखी, बुक्स देखी, रिपोर्ट्स देखी, डेज देखे, अभी और भी काफ़ी सारी न्यूज़ बची हुई हैं। चलो, आंध्र प्रदेश पुलिस ने इनिशिएट किया ऑपरेशन परिवर्तन। अब ऑपरेशन परिवर्तन किसके लिए था? To eliminate the cultivation of cannabis. तो ये क्वेश्चन आपको आ सकता है ऑप्शंस देके कि रेड सैंडर्स है या कैनबिस है या ओपियम है, तो it basically is cannabis of course. So Andhra Pradesh जो है स्पेशल इन्फोर्समेंट ब्यूरो, उन्होंने बेसिकली काफ़ी सारी कैनबिस को जलाया, इससे बेसिकली इसको किया गया है। तो ये आ, मुझे ऐसा लगा कि आपको मैं इसलिए बताना चाह रहा था बिकॉज इस तरह के क्वेश्चंस पहले भी आए हुए हैं। कोई भी ऑपरेशन है उसका नाम उठा के आपसे पूछ लेंगे, they will be asking you all such questions because they want you to be answering them all. ये चाहते हैं आपसे कि आपको आंसर इनका पता हो। That's the reason about.
Getting it? So मतलब इसमें तो आई थिंक एक भी परसेंट डाउट होना नहीं चाहिए किसी को भी। Everyone is very clear in their approach, I assume. चलो next one goes on your screens. बेटे कैनबिस होता है ना, एक ड्रग्स की हम बात करते हैं, जैसे गांजा वगैरह है, दैट्स हाउ इट इज। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल लेफ्टिनेंट, सो पूरा, हाँ जी ठीक है। इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, अब यहाँ पर ये जो सिस्टम है ये फेब में बहुत न्यूज में था, लेकिन आपको यहाँ पर सिर्फ एक चीज ध्यान में रखनी है कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है जो इसको लेकर आई, और नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो जो है वो इसको इंप्लीमेंट करने में हेल्प करेगा। But what is more important, the most important thing is कि यहाँ पे it's a national platform for enabling integration of IT system, जहां पे क्रिमिनल जस्टिस जो है उसको पूरा किया जाएगा। That's one thing. Second thing is यहाँ पर अलग अलग पिलर्स है, जैसे आपको पता होगा फोरेंसिक लैब्स हैं, कोर्ट्स हैं, प्रिजन्स हैं, इन सबको एक जगह पे रखा जाएगा और जब इनको इंटीग्रेट किया जाएगा तो बहुत बेहतरीन तरीके से चीजों को किया जा सकता है, क्रिमिनल्स को भी पकड़ा जा सकता है। तो याद रखिएगा व्हाट एग्जैक्टली इट इज. हम लोग आईटी सिस्टम को यूज कर रहे हैं, सबको इंटीग्रेशन कर रहे हैं, that is interoperable criminal justice system. Ministry of home affairs जो है वो इसको लेकर आई है। सो आई थिंक ये तो आपको पता ही होगा, everyone should be very clear on this particular point. समझ आया? सो ये सुना तो होगा सबने, I think everybody has heard about this thing before as well, तो इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पे किया भी है। So not very difficult things, मतलब very basic things these are, and we should be at least in a position to understand them. आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट मिशन ऑफ 2022 हमने देखा फेब में, and that was EOS 04, Inspire Sat, INS 2TD. So आपको शायद पता होगा मेन जो पेलोड था वो था EOS 04। Everyone, earth observation satellite 04 was the main payload. 10 साल की इसकी मिशन लाइफ है। INS 2D तो कुछ भी नहीं है, 6 महीने का, ये होता है टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर, मतलब डेमो सैटेलाइट बोलते हैं इसको। तो ये तो ऐसे ही इन्होंने भेजी, कुछ ज्यादा इसका काम नहीं है। इंस्पायर सेट फिर भी एक साल के लिए है, तो मेन इसका पेलोड रहा EOS 04। इतना याद रखेगा। अर्थ ऑब्जर्वेशन जो सैटेलाइट है ये यहाँ पे जो भेजी है, सक्सेसफुल मिशन हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। So we should be having a bit of idea about these things everyone. So ये तो आई थिंक अब आपको याद रहेगा, it's not a very difficult thing for you to be remembering, because question direct आएगा अगर आएगा तो। सो ये कम से कम हमें एक आइडिया होना जरूरी है। एवरीवन क्लियर हो गया जी इतना?
Next I would like to talk about a very important point and that is related to NASA. NASA has announced two new space missions, namely Muse and Helioswarm. Muse मतलब मल्टी स्लिट सोलर एक्सप्लोरर और हीलियोस्वार्म तो है ही है। यहाँ पे ये सब किसको स्टडी करेंगे? सन को स्टडी करेंगे। तो किसके हैं ये? नासा के हैं और सन को ये बेसिकली स्टडी करेंगे। तो ये हमें पहले तो पता होना चाहिए। This is what we have to be understanding very very precisely. तो ये आई थिंक आपने सुना तो होगा ही वैसे, अ, मतलब everyone must have heard about this thing before as well. Muse और हीलियोस्वार्म का तो नाम बहुत ज़्यादा था, we had it all over the news. चलिए अब हमने एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ देखी। अ, आपको शायद पता होगा हम लोग, अ, जैसे Dada Saheb Phalke film international awards की बात करते हैं, it was all over the news. तो उसके मैं कुछ कुछ विनर्स जो हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि कितना ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है पर्टिकुलर सिनेरियो में इस चीज़ को देखना। So we had this award held in Mumbai, लेकिन यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला शेरशाह को, जो कि आपको पता है हमारे कैप्टन विक्रम बत्रा के ऊपर बेस्ड है। Then film of the year Pushpa the rise को मिला है, फाइन। यहाँ पे बेस्ट एक्टर जो है रणवीर सिंह है, एक्ट्रेस कृति सेनन है। लेकिन मैंने ये आपको बताया बिकॉज बेस्ट फिल्म यहाँ पे शेरशाह जो मिला है इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा हमारे एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट हो जाता है। ऑलराइट, सो ये आपको पता होना चाहिए। बाकी अगर आपको नहीं भी पता तो चलेगा, बट बेस्ट फिल्म शेरशाह जो है ये कम से कम आपको जरूर पता हो। एवरीवन, शेरशाह मैंने ये, ये ऐड भी इसीलिए किया है, नहीं तो मैं छोड़ देता, I could have left that. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Let's move to the next one. So we saw यहाँ पे जिनजियांग जो रीजन है ये काफी ज्यादा न्यूज में था चाइना का, China Xinjiang region. So why was it all over the news? ये इतना न्यूज में क्यों रहा? That's again very much important. बताइए, क्योंकि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है it was mentioning this region again and again. ILO ने कंडेम किया चाइना को for racial and religious discrimination in the region. तो ये बस आपको पता होना चाहिए कि रीजन है कहाँ पे। You should be understanding Uyghur Muslim population जो है वो बहुत यहाँ पर रहती है और चाइना कहा काफ़ी यहाँ पे एट्रोसिटीज भी करता है। China is basically doing a lot of atrocities as well, जो कि बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल है। सो ये आपको शायद पता होगा। हाँ जी, समझ आया कि नहीं आया? सो ये बहुत बेसिक सा पॉइंट है जो हमें यहाँ पे समझना होगा। चलो अच्छा, वन ओशन समिट आपको पता होगा। One ocean summit was all over the news. Why?
So we could see One Ocean Summit was organized by France in cooperation with United Nations and the World Bank. So किसने ऑर्गेनाइज किया बेटे? फ्रांस ने। इंडिया ने सपोर्ट किया उनका ambition of biodiversity beyond the national jurisdiction, और इंडिया ने भी बोला कि सिंगल यूज प्लास्टिक जो है हम लोग एलिमिनेट करने वाले हैं, मतलब हम लोग भी अब सिंगल यूज प्लास्टिक को एलिमिनेट कर देंगे, ऐसा हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला है, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एवरीवन। अच्छा, अब जनरली इस तरह के मैस्कॉट्स जो है वो कई बार न्यूज में हो सकता है ना आए, मतलब आपको एग्जाम में ना आए, but still they can be asked, so that is the reason why I am including that as well. ये मैं यहाँ पर इंक्लूड इसलिए कर रहा हूँ मैस्कॉट, दैट इज शेरा। पंजाब में इलेक्शन हुए, आम आदमी पार्टी भी जीत गई, लेकिन शेरा बहुत न्यूज में रहा। ये this is Shera. So what is Shera? Shera एक मैस्कॉट था लोगों को इंकरेज करने के लिए कि आप बाहर आइए घरों से, आप वोटिंग करिए बाहर आके, इसीलिए Shera was in a lot of news. तो बस इतना ध्यान में रख लेना कि why Shera has been all over the news because of this thing only. यही एक मेन रीजन है कि क्यों शेरा बहुत ज्यादा न्यूज में रहा। Fine, I hope that helps. चलो next one, let's move across. अब यहां पे ये चीज नोटिस करिएगा, वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट हुई और ये किसने करवाई? ये करवाई टेरी ने। टेरी क्या है? The energy and research institute जो कि दिल्ली में है। ये एक बहुत बड़ी समिट होती है। इसका एम, इसका जो गोल, मतलब थीम जो है वो क्या रही? Theme was towards a resilient planet. ये मैं आपको बता देता हूँ, ये देखिए, towards a resilient planet ensuring a sustainable and equitable future. This is what the basic theme was. किसकी? टेरी की। तो टेरी ये समिट करवाती है, दिल्ली में बेस्ड है, और बहुत सारे जो भी इश्यूज होते हैं एनवायरनमेंट से रिलेटेड उनको यहाँ पर बहुत बेहतरीन तरीके से एड्रेस भी किया जाता है। So that's something which we got to be understanding precisely. ये बहुत एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके बारे में मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता था। एंड आई होप ये ज़्यादा मुश्किल चीज़ें नहीं है, मतलब these are all the things which are very much basic and you certainly can understand as well. समझ आया? चलो now let's move ahead. G twenty की हम लोग बात करते हैं। याद रखिएगा जी ट्वेंटी जो कि बहुत बड़ा फोरम है उसकी यहाँ पर चर्चा की जा रही है। Now why is G twenty in all over the news? हमने यहाँ पे देखा बिकॉज ऑफ इंडोनेशिया। सो ये बस इतना याद रख लो कि अभी इंडोनेशिया ने ले ली है इसकी कमान, उसके बाद हम इंडिया में इसको लेकर आएंगे, मतलब India will be also heading it off. So पहले अभी इंडोनेशिया आई है, then will be try troika, मैंने आपको बताया था ना ट्रॉयका। सो जो कंट्री पहले रही यहाँ पे चेयर में, उसके बाद अभी है, जो उसके बाद आएगी वो यहाँ पर आती है। सो अभी हम लोग देखते हैं जी ट्वेंटी में इंडोनेशिया है। रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, इसकी यहाँ पर बात की जा रही है। इंडिया होस्ट करेगा अगले साल, सो उसके लिए हम लोग वेट कर रहे हैं। हालांकि इनमें थीम्स बहुत मेन यही होती हैं, ग्लोबल हेल्थ है, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन है, सस्टेनेबल एनर्जी है, ये कुछ कुछ थीम्स होती है हर एक इंटरनेशनल फोरम पे।
सिर्फ इसकी मैं बात नहीं कर रहा, कोई भी इंटरनेशनल फोरम उठा लोगे आप तो वहां पर इस तरह की चीजें आपको देखने को मिलनी है, दैट्स अ फैक्ट। सो ये थोड़ा सा एक आइडिया हमें पता होना जरूरी है। क्यों भाई, क्लियर हुआ इतना? So my idea is that कोई भी अगर क्वेश्चन आपको आता है किसी भी प्रकार का, तो कम से कम you should be in a position to answer that precisely, वो आपको कम से कम आंसर जो है उसका आना जरूरी है। एनीवेज, अब जैसे एनर्जी की बात होती है कभी भी, तो मैं आपको बताना चाहूंगा एक बहुत शानदार प्लांट के बारे में। You can have a look at this. ये प्लांट कहां पर बेस्ड है पता है आपको? It is in Madhya Pradesh, Indore. It's a bio CNG plant, अगर आपने सुना हो। इंदौर बेस्ड है ये। क्या है ये? ये एशिया का सबसे बड़ा Gobardhan, that is bio CNG plant है जो कि इंदौर में बेस्ड है, याद रखिएगा। अभी इसको इनॉग्रेट किया गया था। So this is again a very big move towards the proper, जैसे हम लोग बात करते हैं सस्टेनेबिलिटी uh, और इन सब चीज़ों की बात करते हैं तो उसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। गोबरधन क्या है? कभी भी अगर गोबरधन की बात आती है तो आप बस इतना अंडरस्टैंड कर लेना, this is Gobardhan. Gobardhan is galvanizing organic bio agro resource fund scheme. This is what Gobardhan is. तो I don't think कि ये ज्यादा मुश्किल है, मतलब this is very very easy for you guys to be understanding. समझ आ गया जी इतना? चलो अब एक बहुत important piece of current affair है जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था, that is virtual digital assets की हम लोग बात करते हैं। जैसे क्रिप्टो, क्रिप्टो करेंसी बहुत न्यूज में है, तो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी जो है उन्होंने अनाउंस किया 30% tax on the income from virtual digital assets और प्रपोज किया TDS on the payment made in relation to the transfer of digital asset at 1%. So ये जो टैक्स इन्होंने प्रपोज किए हैं ये काफी ज्यादा न्यूज में रहे, और अब क्योंकि ये फ्यूचर है सबको पता है, तो कहीं ना कहीं इनके ऊपर जो टैक्स है वो भी काफी ज्यादा न्यूज में बने रहेंगे, मतलब these are going to be there in a lot of news, ये बात याद रखिएगा। समझ आया? तो पॉइंट्स मतलब बहुत बेसिक से हैं, we are just suppose to be understanding these precisely. चलो क्लियर हो गया जी इतना? Any doubts in case you guys have, you surely can let me know. अगर आपको किसी प्रकार का डाउट है इन चीजों को समझने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप मुझे बता सकते हैं। वैसे तो I am sure काफी क्लैरिटी मिल गई होगी, बट कई बार ऐसा होता है कि कुछ चीजें समझ नहीं आती हैं। चलो अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम के बारे में। What are you suppose to understand? अब इतना याद रखिएगा, यहाँ पर एक बहुत अच्छी चीज मुझे लगी, यहाँ पे ऑन एजुकेशन फॉर ऑल की बात हो रही है, एडल्ट एजुकेशन की तरह, ये बहुत बड़ी बात है। तो याद रखिएगा सबसे इंटरेस्टिंग चीज है, now government has replaced the term adult education with education for all. पहले एडल्ट एजुकेशन जो टर्म है इसको इस्तेमाल करते थे। The scheme will cover any non literate of the age 15 and above. Age 15 क्यों चूज किया, कोई मुझे बता सकता है? 15 साल की एज क्यों चूज की गई है? एनीवन?
बताओ। देखो सिक्स से फोर्टीन इयर्स के बच्चों को तो राइट टू एजुकेशन के तहत एजुकेशन मिलती है, फंडामेंटल राइट है उनकी, मानते हो ये बात। लेकिन जो फिफ्टीन से ऊपर है उनको तो राइट टू एजुकेशन नहीं है, तो इसीलिए हमने इनको इस तरह से इंक्लूड किया है। सो ये बात याद रखिएगा, न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम है, मेन यही है। एडल्ट एजुकेशन ही हम बोलेंगे, हम बोलेंगे एजुकेशन फॉर ऑल। दो हज़ार बाईस से दो हज़ार सत्ताईस तक चलेगा। ये पॉइंट्स आपको इसके बारे में पता होने चाहिए। Very important and very ambitious program of the government of India, I would say this is. ये बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट है program in that sense, and we should be at least having this idea as well. क्यों भाई, क्लियर हुआ? सो आई डोंट थिंक कि मतलब ये जितने भी पॉइंट्स हैं ये बहुत ज़्यादा कोई मुश्किल आपको लग रहे होंगे। ये बहुत बेसिक से पॉइंट्स हैं, वैसे तो फैक्चुअल पॉइंट्स ही हैं जो कि कोई भी अंडरस्टैंड कर सकता है। मैंने इतना ईजी करके ये प्रेजेंट किया है आपके सामने that you will not be facing a single iota of doubt. That's how it is. Next हम लोग बात करते हैं डब्ल्यू एच ओ की। डब्ल्यू एच ओ ने लॉन्च की एक मोबाइल ऐप जिसको हम बोलते हैं quit tobacco app. It's to help people quit tobacco in all use. चाहे स्मोक कर रहे हो चाहे आप खा रहे हो, उसके लिए ये ऐप है, बहुत ही शानदार ऐप है। तो बस इतना याद रखिएगा, क्विट टोबैको ऐप जो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थी, उसको कौन लेकर आया है? उसको डब्ल्यू एच ओ लेकर आया है। Simple point. It is basically W H O which is behind this particular app. Why it was in lot of news? This is the reason कि भाई सबको पता है कि कितना हार्मफुल है tobacco, and that is the reason why it was all over the news. चलिए अब एक आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताना चाहता हूँ। एक बहुत बड़े व्यक्ति का देहांत हुआ। ये बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति इसलिए है क्योंकि जब मैं आपको बताऊंगा इनके बारे में यू विल रियलाइज योरसेल्फ। बेटे अभी तो थोड़ी सी चलेगी क्लास। नोबेल प्राइज इनको मिला था, वायरोलॉजिस्ट। जब हम बात करते हैं Luc Montagnier, why was in lot of news? क्योंकि इनको नोबेल प्राइज मिला था किस चीज के लिए? For the discovery of H I V virus that cause AIDS. तो याद रखिएगा एड्स वायरस के लिए इनको नोबेल प्राइज मिला मोंटाग्नियर को। अब इनके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, that's why I am sharing it with you. He also shared the Nobel Prize with German scientist for discovery of human papilloma virus that's cause cervical cancer. तो दो तरह के वायरस, एक तो एच आई वी पे इन्होंने बहुत काम किया है, एक इन्होंने ह्यूमन पैपिलोमा वायरस पे बहुत काम किया है जो कि सर्वाइकल कैंसर करता है। तो ये दोनों के अंदर इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, याद रखिएगा। Luc Montagnier, he passed away in February month, तो इसलिए मुझे लगा कि आपको ये कम से कम एक आइडिया जरूर होना चाहिए इनके बारे में। That's the reason I am including this current affair. Her current affair को इंक्लूड करने का देखिए एक रीजन होता है, मतलब यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं आपको मिलेगा कि कोई भी रैंडम चीज यहाँ पे इंक्लूड हो रही है, because every current affair in a way is important from the examination point of view, और वही हम लोग करने की यहाँ कोशिश कर रहे हैं। That's what we are trying to do. चलो आगे बढ़ते हैं। Now we saw a very nice startup. यहाँ पे कृषि नेटवर्क की बात आती है।
अब ये इसमें पंकज त्रिपाठी भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट किया है इन्होंने और वो एसोसिएटेड भी है। Now this startup said that fresh fund is going to be used to expand the AI based technology. और यहाँ पर क्या है, ये रेलिवेंट इंफॉर्मेशन देते हैं फार्मर्स को to clear their doubt on variety of issue, ताकि उनकी इनकम इंप्रूव हो सके। तो फार्मर इनकम को इंप्रूव करने के लिए, एनहांस करने के लिए हमने देखा ये स्टार्टअप बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था। So this is a very good thing I would say. तो इस तरह की चीज़ें तो हमें चाहिए। देखिए, डबलिंग ऑफ फार्मर इनकम सिर्फ गवर्नमेंट के सपोर्ट से नहीं हो सकता, हमें प्राइवेट ऐसे स्टार्टअप्स का भी सपोर्ट चाहिए होगा। This is the reason why we always say कि it is a very mix bag kind of a thing. ऐसा नहीं है कि अकेली गवर्नमेंट ही करेगी, यहाँ पे सबको मिलजुल कर ही काम करना पड़ेगा। That's a fact. Alright, चलिए आगे बढ़ते हैं। So before we move ahead, अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, अगर आपको यूजफुल लग रहा है तो आप इसको लाइक कर दो। अरे कि, किनोशिता बेटे बस कर देंगे, चिंता ना करो, थोड़ा सा है बस बचा। और शेयर कर दो अगर आपने शेयर नहीं किया है। I am sure सबको यूजफुल तो लग ही रहा होगा, everybody is finding it very much useful. क्योंकि देखो कुल मिला के ये जितने भी Current Affairs है ये बहुत हाई वैल्यू Current Affairs है, ये कोई ऐसे रैंडम Current Affairs नहीं है, ये तो आप भी जान रहे होगे। So this is the reason why I am emphasizing on this. यही एक रीजन है मैं इस पर इतना एम्फेसाइज कर रहा हूँ। चलिए क्लियर हो गया इतना। सो थोड़ी देर ही चलेगी, आप निश्चिंत रहिए इस चीज़ को लेकर, ये ज़्यादा देर तक नहीं चलेगी। चलो आगे बढ़े, everyone shall we move ahead. अब आगे एक ग्रीन एनर्जी के ऊपर बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। Dubai is going to launch world's first hydrogen powered flying boat the jet. जैसे फ्लाइंग बोट की हम बात करते हैं क्योंकि इनका दुबई क्लीन एनर्जी स्ट्रैटेजी है 2050, इनका ये मानना है 2050 तक 75% एनर्जी जो है वो क्लीन सोर्सेज से आएगी। तो दुबई जो है उसने ये बेसिकली प्लान किया है और उसको एग्जीक्यूट करने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ जी, समझ आया? That's quite an interesting thing again. Now moving ahead, हम लोग बात करते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट की, सिडबी की मैं बात करना चाहूंगा। Why SIDBI? Let me tell you this thing. SIDBI की ही मैं क्यों बात कर रहा हूं? पहली बात, सिडबी के हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं आप मुझे बताओ। इन्होंने लॉन्च किया waste to wealth creation programme in which women are going to make ornament and show piece जो कि वेस्ट से बने होंगे। और सबसे अच्छी बात क्या है, later each of them are expected to become trainer और रेप्लिकेट करते रहेंगे, काफी सारे एस्पिरेंट्स को हेल्प करेंगे। Now that's a very important thing. समझ आया? सो ये आप याद रखिएगा, वेस्ट टू वेल्थ क्रिएशन जो प्रोग्राम है ये कौन इसको कर रहा है पावर? सिडबी। सिडबी के हेडक्वार्टर्स कहाँ है फटाफट से बता दो। सिडबी के हेडक्वार्टर बेस्ड है इन लखनऊ।
लखनऊ में बेस्ड है बेटे, बॉम्बे में नहीं है, लखनऊ में बेस्ड है, याद रखिएगा। सिडबी के हेडक्वार्टर्स की मैं बात कर रहा हूँ। So of course that is something to be noted, very important point this is, and we should always be understanding it precisely as well. So हर एक चीज़ जो है वो ज़रूरी नहीं होता कि मुश्किल ही हो, कुछ कुछ चीज़ें ईजी भी होती हैं और ये उनमें से ही एक है, मतलब this is actually very much easy as well. चलो just a few more to go, so don't worry about it, have some patience, निश्चिंत रहिए। अ, बहुत अच्छे तरीके से यहाँ तक हमने किया है तो आगे भी अच्छे तरीके से हम लोग कर ही पाएंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। Everyone should be very much clear on this approach. चलो आगे बढ़ते हैं। Nepal is the first country to adopt India's UPI system. UPI आपको पता है सब लोग यूज करते हैं, unified payment interface system, and UPI will modernize their digital payment system. कितनी बड़ी बात है कि इंडिया ने यूपीआई सिस्टम बनाया और उससे इंस्पायर होके कितनी सारी कंट्रीज उसका इस्तेमाल कर रही हैं। तो ये कोई छोटी बात नहीं है, it's a very very big thing, we should be very proud of this particular thing कि किस तरह से हमने काफ़ी सारी कंट्रीज का मदद जो है वो की है। That's the basic idea. So ये छोटे-छोटे जो पॉइंट्स हैं इनको तो आपको अंडरस्टैंड करना ही चाहिए। Everyone should be very much clear on this particular points, everyone. चलिए आगे बढ़े, लेट्स मूव अहेड। अब आपको शायद पता होगा Hoysala temples, they have been proposed to be listed under the UNESCO World Heritage Site. अभी हुए नहीं है पर जल्दी हो जाएंगे, याद रखिएगा। सो मिनिस्ट्री जो है, यूनियन कल्चर मिनिस्ट्री, उन्होंने अनाउंस किया कि होयसाला टेम्पल ऑफ बेलूर हेलेबिड जो कि कर्नाटका में है, यहाँ पे इसका प्रोसेस हो गया और बहुत जल्दी ये लिस्ट हो जाएंगे। एंड इतना बस याद रख लेना ये कि 12-13 शताब्दी में ये बनाए गए थे और बहुत बेहतरीन मास्टरपीस है ये हिस्ट्री के। तो we have to be understanding this one कि होयसाला जो है उन्होंने बनवाए थे, बहुत बेहतरीन टेम्पल्स है। Simple one. Sustainable cities India programme किसका है, ये क्वेश्चन आएगा आपको। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का है, fine, plus National Institute of Urban Affairs NIUA, इसके साथ मिलकर इन्होंने किया है। It's particular noteworthy as it comes after Prime Minister's commitment to net zero climate mitigation response. तो कुल मिला के देखिए, हम लोग जब स्मार्ट सिटीज की भी बात करते हैं, सस्टेनेबल सिटीज की बात करते हैं, तो हमारा फोकस किस चीज पे होता है? हमारा फोकस तो यही होता है कि किस तरह से हमें एमिशंस कम करने हैं, किस तरह से हमें कार्बन सिंक्स जो है उस पर काम करना है, सस्टेनेबिलिटी पे काम करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये I feel, uh, कि काफी ज्यादा एक इंपॉर्टेंट चीज मानी जानी चाहिए। क्लियर? अच्छा, just a few more to go. I hope you are not that tired. Current affair करके तो वैसे थकना ही नहीं चाहिए आपको, बट चलिए कोई बात नहीं, आगे हम लोग बात करते हैं। गिरिराज सिंह जी ने लॉन्च की ओम्बड्स पर्सन ऐप। अब याद रखिए ओम्बड्स पर्सन ऐप क्यों ज्यादा न्यूज में थी, why was it all over the news?
It was very much in news क्योंकि यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी आएगी किसमें, एमजी नरेगा में। तो याद रखिएगा Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme जो एक्ट है, मनरेगा एक्ट, उसके अंदर हमारे पास ट्रांसपेरेंसी की कमी है। So we would be needing some transparency और उसके लिए ऑम्बड पर्सन ऐप को यहाँ पर लॉन्च किया गया। So basically why it is to bring more transparency in MNREGA, चाहे वो पेरोल्स हो या बाकी सारी चीजें हो जिनको ट्रांसपेरेंट होना चाहिए वो यहाँ पर की जाएँगी, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा स्टेप है। So that certainly is a very very important step which we see. क्यों भाई समझ आया? तो ये हमें पॉइंट्स जो है ये समझ आने चाहिए। चलिए नेक्स्ट वन, सेकेंड लास्ट ही है समझ लो। नेक्स्ट आपको शायद पता होगा लेवेंडर कल्टीवेशन जो है under CSIR Aroma mission has been started in Ramban. Jammu and Kashmir में लेवेंडर की पूरी खेती स्टार्ट हो गई है। लेवेंडर क्या है? It is under the purple revolution, ये सबको पता होगा। जब हम सीएसआईआर की बात करते हैं अरोमा मिशन की, तो वहाँ पर इसकी कल्टीवेशन जम्मू एंड कश्मीर में पहले भी बोला गया था बहुत सूटेबल है और उसके हिसाब से ये की जा रही है। So we feel that this is going to give a new boost to the farmers income in that area. जैसे एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, हिमाचल का एग्जाम्पल देता हूँ मैं। हिमाचल में जब सेब की खेती स्टार्ट हुई, आज़ादी के बाद ही हुई ज़्यादातर, मतलब पहले तो सिर्फ अपर हिमाचल में होती थी, तो हमने देखा बहुत सारी वहाँ पे बूस्ट मिली फार्मर इनकम को, और इसी प्रकार से यहाँ पर भी होगा। पर्पल रेवोल्यूशन से क्या होगा, फार्मर्स की जो इनकम है हॉर्टिकल्चर की वजह से बहुत बूस्ट होने के चांसेस है। That's a fact. Vedanta ने एक Taiwan based Hon Hai technology group है, उनके साथ मेमोरेंडम साइन किया। क्यों? Because they are going to manufacture semiconductors in India. सब लोगों ने ये सुना होगा कि भाई दुनिया में चिप शॉर्टेज हो गई है, मतलब सेमीकंडक्टर्स की शॉर्टेज हो गई है, पता है आपको? तो सेमीकंडक्टर की शॉर्टेज की वजह से गाड़ियों गाड़ियाँ बनने में दिक्कत आती है, फोन बनने में दिक्कत आती है, इलेक्ट्रॉनिक बनने में दिक्कत आती है। तो हमने क्या देखा, हमने यही चीज देखी दैट इसको करने के लिए हमें कोई इस तरह का टाई अप चाहिए। So Vedanta is basically doing that. So हमें बस इतना पता होना चाहिए कि Vedanta is the Indian company जिन्होंने ये सोचा और इन्होंने करके दिखाया। हाँ जी, गो ग्रीन फ्लावर्स है, वो लेवेंडर के फ्लावर्स होते हैं। सो, चलिए फाइनली हमने फेब का जो Current Affairs है बहुत इफेक्टिव तरीके से किया। पहली बात तो आपको सबको बहुत बहुत बधाई इस चीज़ की कि कितने बेहतरीन तरीके से हमने फेब के Current Affairs को पूरा किया। अब वो समय आ चुका है जब मैं आपको फिर से बता दूँ कि भाई आपको PDF कहाँ पर मिलनी है, where exactly are going to find the PDF. तो यहाँ पर आपको ये दिख रहा होगा मेरा Telegram चैनल जो है यहाँ पे it is very much visible on the screen.
आकाश जीके बूस्टर, इसको फटाफट से अगर आप ज्वाइन करते हो तो यहाँ पर आपको PDF मिल जाना है। सेशन अगर आपने शेयर नहीं किया, शेयर कर दो। अगर आपको यूजफुल लगा है और लाइक नहीं किया so make sure you like the session as well. Subscribe तो कर ही देना है सबने, बिकॉज अल्टीमेटली ये सारे के सारे जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं they are not very difficult, मतलब they are very basic and we always need to have a clear cut idea on these points. और देखो यहाँ पे जैसे हमारा जो भी ऑनलाइन क्लासरूम प्रोग्राम है उसमें focus on the doubt clearing, quizzes होते हैं, मॉक एसएसबी है, फुल लेंथ मॉक टेस्ट है, all the things are that and you certainly can join in case you want for various durations. अब मैं आपको बता दूं, tomorrow at 2 PM I will be coming on YouTube. एक बहुत बड़ा सरप्राइज है आप सबके लिए, तो उसमें जरूर आइएगा, जिसको हम बोलते हैं आईडीएल, इंडियन डिफेंस लीग में आके मुझे सपोर्ट करिए। और at 6 PM current affairs की मैराथन ला रहा हूं मैं, तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मिलेगी, क्वेश्चन आंसर की, काफी लंबी चौड़ी, तो काफी मजा आएगा। कल तो 2 बजे और 6 बजे यूट्यूब पे मैं मिलूंगा यहीं पे। तब तक के लिए धन्यवाद। सेशन को मैक्सिमम शेयर कर दो सब लोग, और मुझे कमेंट करके कृपया बताइएगा, everyone out there do let me know, comment करके कि कैसा रहा session. Do give me your honest reviews. आप सबको सेशन कैसा रहा। जैसे मैं सेशन खत्म करूं तो take your 5 minutes and do comment and let me know कि आज ये जो फेब का Current Affairs हमने किया है कैसा लगा आपको Current Affairs, क्या एग्जाम ओरिएंटेड था, कितना इंपॉर्टेंट था, जरूर बताइएगा। Thank you so.